नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चहेते online institute target with Alok में मैं आर कुमार। उम्मीद करता हूं कि आप सभी साथी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम सभी लोग बात करने चल रहे हैं खंड शिक्षा अधिकारी 2022 की परीक्षा की तैयारी के लिए कि किस प्रकार से हम सभी लोग एक ही तैयारी में प्रीलिम्स और मेंस, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों आसानी से तैयार करके परीक्षा को क्लियर कर लें। साथियों, यहाँ मैं आप सभी को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विषय के बारे में समस्त जो विषय वस्तु है उस पर चर्चा और परिचर्चा करूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें जानना यह है कि क्या कौन-कौन से साइंस और किस प्रकार से क्वेश्चंस बनते हैं। दोस्तों, यहाँ मैंने आपसे पहले बोला प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों को देखते हुए हमें आगे बढ़ना है। तो यहाँ सबसे पहले जो चीज़ आप जानते हैं वो ये है कि यहाँ देखिए, जो सामान्य विज्ञान है इसमें जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान के साथ साथ प्रौद्योगिकी और वर्तमान में जो करंट अफेयर है, जो साइंस से जुड़ा हुआ है, ऐसे क्वेश्चन बने हुए हैं। आपको याद है पिछली बार मुख्य परीक्षा में कोविड 19 पर WHO की भूमिका के बारे में प्रश्न आ चुका है खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा में। तो ऐसे में हमें ट्रेडिशनल प्रश्नों के साथ साथ जो करंट की नॉलेज है विज्ञान से संबंधित, इस पर जानकारी हमको हासिल करनी होगी, जो कि आपको लगातार जानकारी दी जाएगी। बता दूं कि जिस बैच की मैं बात कर रहा हूं वहां पर हम सभी लोग आपको प्रीलिम के साथ साथ, मतलब प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ आपके मुख्य परीक्षा की भी तैयारी करवाएंगे। बताऊंगा अभी किस प्रकार से। साथियों, यहां आप देखेंगे दो परीक्षा है, प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा। अगर मैं सामान्य विज्ञान की बात करूं तो प्रीवियस ईयर जो एग्जामिनेशन हुआ था उसमें जनरल साइंस से कुल सत्रह प्रश्न आए थे। इसका मतलब ये कह सकते हैं जो सामान्य विज्ञान है ये आपकी प्रारंभिक परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि अगर सत्रह क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि इसका कितना इंपॉर्टेंस है। अब अगर मैं मुख्य परीक्षा की बात करूं तो यहां पर देखिए एक हम चीज ऐड कर देंगे दोस्तों, वह क्या रहेगी? वह रहेगी प्रौद्योगिकी। और इसके अतिरिक्त दोस्तों, इसके अतिरिक्त क्या होता है, प्रौद्योगिकी के अतिरिक्त आप जानते रहे जो करंट का मुद्दा है समसामयिकी, ये जो मुद्दा है समसामयिकी, यह भी आपको यहां पर पढ़ाया जाएगा। तो यहां अगर मुख्य परीक्षा की बात करें तो जो मोड आप क्वेश्चन होते हैं, तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं। सामान्य उत्तरी प्रश्न, जहां पर आपको लगभग 125 शब्दों का एक उत्तर देना पड़ता है। एक होता है लघुत्तरी प्रश्न दोस्तों, जहां पर लगभग 50 पचास शब्दों का आपको उत्तर देना होगा, और साथ ही साथ अति लघुत्तरी प्रश्न। ये तीन प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं आपके सामान्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से। तो ऐसे पर हमें क्या करना, जब हम आप जब हम आप सभी से विषय वस्तु पर चर्चा और परिचर्चा करेंगे आपकी क्लास में, तो वहां पर हम सभी लोग क्या करेंगे, प्रीलिम्स के साथ साथ प्रीलिम्स में जो फैक्ट हैं, फैक्ट को पढ़ने के साथ साथ मुख्य परीक्षा के लिए जो कॉन्सेप्ट होता है उस कॉन्सेप्ट पर विशेष जोर देंगे। यानी कि मैं आप सभी से कह सकता हूं जो आपका ये बैच है, ये बैच प्री कम मेंस का बैच दोस्तों, मतलब इस बैच में आपको प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस भी पढ़ाया जाएगा, जो कि आपके लिए विशेष एडवांटेज है। साथियों, होता क्या है कि बहुत सारे बच्चे तैयारी करते हैं, ये मेरा खुद का व्यक्तिगत अनुभव रहा है कि हम लोग प्रीलिम्स की परीक्षा पर विशेष ध्यान देते हैं। ऐसे में हमारा प्रीलिम्स बार बार क्लियर होता है, बार बार निकलता है, लेकिन मुख्य मुख्य परीक्षा के बारे में जानकारी का अभाव, सही रणनीति और सही मार्गदर्शन में तैयारी न करने के कारण हम बार बार मुख्य परीक्षा से वंचित हो जाते हैं। बहुत सारे छात्र इसका आ, इसका जो है यहाँ पर उदाहरण होंगे। तो क्यों ना हम एक ऐसी पॉलिसी बनाएं, एक ऐसी टैक्टिस बनाएं, एक ऐसी रणनीति बनाएं जिस रणनीति पर चलते हुए प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के साथ साथ जो आपकी मेंस की परीक्षा होती है हम दोनों को क्वालिफाई कर लें। इसी रणनीति के तहत संस्थान में जो बैच शुरू है, प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों की तैयारी कराई जाएगी एक ही साथ। तो निसंदेह दोस्तों यहाँ पर यह आपके लिए काफी बेनिफिशियल साबित होने वाला है। आज मैं सामान्य विज्ञान विषय से एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय वस्तु पर, एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर आप सभी से बात करने वाला हूं। जैसा कि आप जानते होंगे, विगत वर्ष खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा हुई थी, संस्थान ने कई चयन दिए, जिससे कि आप सभी छात्रों का जो विश्वास है, जो स्नेह है, ये हम पर बना हुआ है। और अगर आपका स्नेह और आपका विश्वास ऐसे बना रहेगा तो निसंदेह इस बार भी जो बहुत सारे चयन या यूं कहें कि टॉपर की जो लिस्ट है उसमें आपका नाम जरूर होगा। और इसी उम्मीद के साथ आइए हम अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं। आज मैं आप सभी से एक विशेष टॉपिक पर यहाँ चर्चा भी करूंगा और आप देखेंगे किस प्रकार से हम लोग प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों की तैयारी करते हैं। सो आइए दोस्तों टॉपिक शुरू करते हैं। यहाँ पर जो टॉपिक मैंने लिया हुआ है एक बहुत ही शानदार टॉपिक है, जिसका नाम है समन्वय एवं नियंत्रण। समन्वय एवं नियंत्रण, समन्वय एवं नियंत्रण। अगर देखा जाए तो इसे हम अंग्रेजी में कहते हैं control and coordination. Control and coordination. तो दोस्तों कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, हम इस, इस पर बात करेंगे कि कंट्रोल क्या होता है और कोऑर्डिनेशन क्या होता है, नियंत्रण क्या है और समन्वय क्या है। दोस्तों जो हमारा मानव शरीर है इसमें कुछ क्रियाएं ऐसी होती हैं जो ऐच्छिक होती हैं, कुछ क्रियाएं ऐसी होती जो अनैच्छिक होती हैं। आप एक बात समझिए, अगर मैं आपको यहां पर समन्वय पर बात करूं, कोऑर्डिनेशन, समन्वय का मतलब क्या होता है? आप देखिए, जो हमारा शरीर है ये अंग तंत्रों से बना हुआ है, ऑर्गन से बना हुआ है। जैसे कि हमारा मस्तिष्क अंग है, हृदय, फेफड़े या हमारा लीवर है, किडनी है, तो ये सारे ऑर्गन हमारी बॉडी में हैं। अगर मैं इन सब ऑर्गन की बात करूं तो ये सारे ऑर्गन एक साथ मिलकर काम करते हैं। कभी ऐसा नहीं होता है कि हमारा ब्रेन कभी नहीं कहता है हमारे हार्ट से कि हार्ट तुम पंप करना बंद करो और अभी मैं सोच रहा हूं। कभी आपका हार्ट नहीं कहता आपके लंग्स से, आपके फेफड़ों से कि फेफड़े तुम सांस लेना बंद करो और अभी मैं ब्लड को पंप कर रहा हूं। या कभी आपके फेफड़े नहीं कहते आपकी किडनी से, किडनी तुम ब्लड को फिल्टर करना बंद करो और अभी मैं सांस ले रहा हूं। तो हम कह सकते हैं दोस्तों, हमारी बॉडी में जितने अंग हैं सब एक साथ तालमेल बनाकर के काम करते हैं, यही समन्वय है। जैसे कि अब मैं आपके सामने बोल रहा हूं, देखिए मेरी आंखें देख रही हैं कैमरे में लगातार, मैं मुंह से बोल रहा हूं, कान से ध्वनि को भी सुन रहा हूं, मेरे हाथ पर हाथ पैर चल रहे हैं। तो एक साथ सारे अंग काम करते हैं दोस्तों, यही क्या होता है, समन्वय होता है। ठीक है, तो शरीर के सभी अंगों का या शरीर की सभी जो क्रियाकलाप होते हैं उनमें अद्भुत तालमेल या समन्वय या दोस्तों एक साथ काम करना ही क्या होता है, कोऑर्डिनेशन कहलाता है। तो हम सबसे पहले इसी पर बात करने चल रहे हैं आगे। दोस्तों आगे ही यहां पर हम बात करेंगे कि क्या होता है समन्वय, क्या होता है समन्वय यानी क्या होता है कोऑर्डिनेशन। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कोऑर्डिनेशन। बता दूं आप सभी को कि यह टॉपिक संबंधित नर्वस सिस्टम से, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो कि हम पढ़ क्या रहे हैं। कोऑर्डिनेशन, इसके बाद हम देखेंगे कंट्रोल क्या होता और किस प्रकार से किसके द्वारा हमारी बॉडी में कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन हो रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करने चल रहे हैं यहां पर क्या होता है समन्वय। जैसा कि मैंने कहा कि हमारे सभी अंगों का एक साथ तालमेल स्थापित करके काम करना दोस्तों क्या होता है, समन्वय होता है, कोऑर्डिनेशन होता है। जैसे कि आपके पास साइकिल है और साइकिल आपको मिली है पढ़ाई करने के लिए और साइकिल से आप रोड पर जा रहे हो। जब साइकिल से आप रोड पर जा रहे हो तो बढ़िया से खूब अच्छे से आप आगे जा रहे हैं और मन में खूब गाना गाना जो है गाते हुए जा रहे हैं, सावन आया बादल छाए, तो आप अच्छे से गाना गाते हुए जा रहे हैं। अब ध्यान से आप देखिए, आपके दोनों हाथ कहाँ हैं, ये साइकिल की हैंडल पर हैं। ये जो है आगे के आगे साइकिल को कंट्रोल कर रहे हैं दोस्तों। आपका पैर कहाँ लगातार पैडल मारे जा रहा है।
लगातार पैडल मारे जा रहे तो हाथ भी काम कर रहा है और पैर भी काम कर रहा है। इसके अतिरिक्त जो आपकी आँखें हैं वो सामने के दृश्य को देख रही है कि सामने कोई व्यक्ति तो नहीं है, सामने कोई गड्ढा तो नहीं रास्ते पर। ओके, अब आँखें भी चल काम कर रही हैं। इसके बाद कान आपके ध्वनि को सुन रहे हैं कि पीछे से कौन सा गाड़ी वाला किस प्रकार से पोपो हॉर्न दबा रहा है, तो ये कान भी काम कर रहा है। और दोस्तों अब जरा देखिए आप लोग, और मुँह से आप गाना गा रहे हो, नाक से आप सांस ले रहे हो, तो जरा देखिए एक साथ कितने आपके अंग काम कर रहे हैं। अगर ऐसा होता कि आँखें बोलती कान से कि कान तुम सुनना बंद करो, अभी मैं देख रही हूं सामने का रास्ता, या अगर नाक बोलती आंखों से कि आंख तुम देखना बंद करो, अभी मैं हवा ले रहा हूं, अगर आंख देखना बंद कर देगी तो आप रोड पे नहीं गड्ढे में पहुंच जाएंगे। इसका मतलब ये कह सकते हैं दोस्तों कि हमारी बॉडी में जितने अंग हैं सारे अंग एक साथ तालमेल स्थापित करके कार्य करते हैं और इसी को हम समन्वय कहते हैं, कोऑर्डिनेशन कहते हैं। तो जीवधारियों के सभी क्रियाकलापों, उनके अंग तंत्रों के बीच अद्भुत तालमेल दोस्तों क्या है, समन्वय कहलाता है। तो कहेंगे जीवधारियों के के समस्त अंगों अंगों अंग तंत्रों के बीच अंगों के क्रियाकलापों का अद्भुत तालमेल अद्भुत तालमेल अथवा सभी अंगों का सभी अंगों का एक साथ तालमेल स्थापित करके कार्य करना, तालमेल स्थापित करके कार्य करना समन्वय कहलाता है। तो हमें जानना है कि हमारी बॉडी में सभी अंग आपस में तालमेल किसके द्वारा करते हैं।
आखिर ऐसी कौन सी चीज है जिससे कि हमारे शरीर के सभी अंग एक साथ कार्य कर रहे हैं? ऐसा कौन भाग है जो सभी अंगों को एक साथ कार्य करने के लिए मजबूर कर रहा है? या ऐसा कौन वो मास्टर है जो सभी अंगों को एक साथ मिलाकर के रखा हुआ है? आपके घर में कोई ना कोई मुखिया होगा और वह मुखिया सभी भाइयों को अलग होने से रोकता है, सभी भाइयों को, सभी अपने बच्चों को पकड़ करके एक साथ रखता है ताकि सब लोग आपस में एक दूसरे से मिलजुल करके कार्य करें और घर में खुशहाल और शांति आए। वह दोस्तों क्या होता है, मुखिया होता है। और हमारे शरीर का भी एक मुखिया है। आपने मेरी बात को समझ लिया होगा कि मुखिया कौन है, और उसी मुखिया के कारण सभी अंगों में क्या होता है, तालमेल होता है और समन्वय होता है। तो हमने जान लिया कि समन्वय क्या होता है। आइए जरा देखते हैं नियंत्रण क्या होता है। साथियों, नियंत्रण किसे कहते हैं, कंट्रोल किसे कहते हैं? अगर मैं नियंत्रण की बात करूं तो कहते हैं कि हमारे बाहर के वातावरण में, बाहर के एटमॉस्फेयर में लाख परिवर्तन हो जाए, लेकिन हम अपने शरीर के वातावरण को अगर यथावत बना के रखते हैं तो यही नियंत्रण है। यानी कि बाहर के वातावरण में परिवर्तन होने के बाद भी शरीर के भीतर के वातावरण को यथावत बनाए रखना ही नियंत्रण कहलाता है। अब आप कहोगे कि सर हमको समझाइए एग्जाम के एग्जाम्पल द्वारा, तो दोस्तों आइए आपको हम समझाते हैं एग्जाम्पल के द्वारा। जैसे मेरी क्लास आप बैठ करके यहाँ पर पढ़ रहे हैं, बढ़िया से आपका मन पढ़ने में लग रहा है, और इसके बाद क्लास पढ़ने के साथ साथ आप देख रहे हो कि किचन में क्या हो रहा है, किचन में आपके समोसे बन रहे हैं। अब उन समोसे जो समोसे बन रहे हैं किचन में, अब उसकी जो खुशबू है वो गलियारे से होते हुए आपके जब रूम में दाखिल होती है और रूम में पूरा गूंज करके जब आपके नाक तक पहुंचती है, तो नाके उस सुगंध जो आपकी यहाँ पर दोस्तों जो नाक होती है सेंसरी ऑर्गन है, यहाँ ऑल्फैक्टरी ऑर्गन होता है जो कि सुगंध के लिए जिम्मेदार होता है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या, जो समोसे की जो खुशबू थी किचन से निकल कर गलियारे से होते हुए जब आपके किचन, जब आपके रूम में पहुंचती है, रूम में पूरा गूंजती है, और जब आप उसको महसूस करते हो तो आपका मन करता है कि यार जब सुगंध इतनी अच्छी तो समोसा कितना अच्छा होगा। अब बिल्कुल आपसे आपकी जो जीभ है उससे बिल्कुल रहा नहीं जा रहा है, जीभ से पानी निकल रहा है बिल्कुल कि जीभ सोचती जल्दी से स्वाद ले लें। आप जानते हैं जीभ के आगे वाले भाग से मीठा स्वाद और सबसे पीछे वाले भाग से कड़वा स्वाद, दोस्तों पार्श्व वाले भाग से खट्टा स्वाद मिलता है और मध्य भाग स्वादहीन होता है। तो जीभ बिल्कुल स्वाद लेने के लिए बिल्कुल परेशान है, लेकिन पढ़ाई भी जरूरी है। आप जानते हैं कि खंड शिक्षा अधिकारी का पेपर होने वाला है, पांच महीने में हो जाएगा पेपर, और अगर एक बार जॉब मिल गई तो हमारा जीवन सफल हो जाएगा। तो आपका मन पढ़ाई में भी लग रहा है और आपका मन किचन में भी लग रहा है। सोचिए, आप सोचेंगे अब दोस्तों, यदि आप किताब कापी बंद करके जल्दी से भाग गए किचन में और समोसे को तोड़ा, तोड़ के चटनी में डुबोए और खाए, तो क्या हुआ? वहाँ आपने नियंत्रण खो दिया अपना, तो आपका नियंत्रण नहीं है। यदि लाख समोसे की सुगंध आपकी नाक तक आए, आपके मन मस्तिष्क को प्रभावित करे, लेकिन आप पढ़ाई नहीं छोड़ेंगे, लगातार आप पढ़ाई करते रहेंगे। दोस्तों, ये नियंत्रण है। तो कहते हैं कि बाहरी वातावरण में, बाहरी बाहरी वातावरण में परिवर्तन होने के बाद भी, परिवर्तन होने के बाद भी बाद भी जीवधारी का अपने शरीर के भीतर के भीतर के वातावरण को वातावरण को यथावत बनाए रखना, को यथावत बनाए रखना बनाए रखना ही नियंत्रण है। यानी लाख कोई आपको डिस्टर्ब करे, लाख कोई आपको परेशान करे, लाख कोई आपको छेड़े, लेकिन नहीं, लाख कोई आपको कमेंट करे, लेकिन नहीं, प्रभावित नहीं होना है। पढ़ाई करनी है और पढ़कर उसको जवाब देना है। कोई लाख रिश्तेदार पड़ोसी कितना बोली बोले, कमेंटबाजी करे कि क्या कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा है, इतनी उम्र हो गई, कोई बात नहीं साथियों, आप उसके कमेंट से प्रभावित मत होइए। आप अपने भीतर के वातावरण को यथावत बनाए रखिए और लगातार पढ़ाई करते रहिए। और जब उठिए, जब जब आप जो है सिलेक्शन के बाद जब जाएँगे ना, तो उनको अपने आप आंसर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये रहा नियंत्रण। अब दो चीजें हम लोग समझ चुके हैं दोस्तों, क्या क्या, एक समन्वय और एक नियंत्रण। तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, समन्वय यानी कि कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन और नियंत्रण, नियंत्रण यानी कि कंट्रोल, कंट्रोल। ये दो चीजें हमारी बॉडी में किसके थ्रू होती हैं?
ये दो चीजें हमारी बॉडी में दोस्तों किसके द्वारा होती हैं, हमें ये जानना है। अगर हम इसकी बात करें साथियों तो दो चीजें हमारी बॉडी में दोस्तों दो प्रकार से होती है, दो, दो तरीके से होती है दोस्तों। अब यहां आप देखेंगे यह एक होती है कोशिकाओं के द्वारा दोस्तों, एक होती है केमिकल के द्वारा। ओके, यह जो है एक कोशिकाओं द्वारा नियंत्रित होती है, कोशिकाओं द्वारा, और एक होता है रसायन द्वारा, केमिकल द्वारा। यानी किसी भी जीवधारी के शरीर में समन्वय और नियंत्रण कोशिकाओं द्वारा होता है और केमिकल के द्वारा होता है दोस्त। अगर हम कोशिकाओं द्वारा देखें तो कौन सी कोशिकाएं होती हैं? ये होती हैं न्यूरॉन सेल। न्यूरॉन सेल क्या करती हैं? यह शरीर में कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन, कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन करती हैं। और इनके अतिरिक्त, इनके अतिरिक्त दोस्तों केमिकल क्या होता है? ये होते हैं हार्मोन जो हमारी बॉडी के अंदर कोऑर्डिनेशन एंड कंट्रोल करता है। तो आपने देखा कि किस प्रकार से ये समन्वय और नियंत्रण बॉडी के अंदर हो रहा है। दो तरीके से होता है दोस्तों, एक कैसे होता है, एक होता है कोशिकाओं के द्वारा और एक होता है केमिकल के द्वारा। अगर हम केमिकल के द्वारा बात करें तो आप यहां देखिए क्या है, हार्मोन है। और अगर यहां पर देखें हम कोशिकाओं के द्वारा दोस्तों ये क्या होती है, सेल होती है। अब यहां पर जो सेल है ये कौन सी सेल है? ये दोस्तों न्यूरॉन सेल है और इसका जो अध्ययन होता है वह होता है न्यूरोलॉजी, न्यूरोलॉजी। और अगर दोस्तों बात करें हम सभी लोग यहां पर कि जो हार्मोन है ये कहां से निकलता है, तो ग्रंथियों से। इसका क्या अध्ययन होता है, तो ये होता है एंडोक्राइनोलॉजी, एंडोक्राइनोलॉजी। और अगर हम इन दोनों का अध्ययन एक साथ करें तो दोस्तों इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं neuro, neuro endocrinology, neuro endocrinology. तो इन दोनों के द्वारा हमारे शरीर में, इन दोनों के द्वारा किसी जीवधारी के शरीर में नियंत्रण और समन्वय होता है। तो जाहिर सी बात है हम शुरुआत करने चल रहे हैं दोस्तों यहां पर किसकी, तंत्रिका तंत्र की या मानव तंत्रिका तंत्र की, ह्यूमन नर्वस सिस्टम की। तो दोस्तों अगर मैं यहां पर बात करूं आप सभी से ह्यूमन नर्वस सिस्टम, तो आखिर ये है क्या? मानव तंत्रिका तंत्र, मानव तंत्रिका तंत्र, human nervous system, human nervous system.
तो ये आखिर है क्या, नर्वस सिस्टम आखिर है क्या? आप समझिए, जब भी आपके आसपास वातावरण में कोई भी परिवर्तन होता है, जैसे कोई ध्वनि, मैं बोल रहा हूं तो मेरी ध्वनि आपके कान तक पहुंच रही है, तो कान उस ध्वनि को सुनता है, लेकिन सुनने के बाद किसको भेजता है, ध्वनि कहां पहुंचती है, साथियों हमको ये जानना है। ध्वनि पहुंचती है ब्रेन के पास और ब्रेन उस ध्वनि को जज करता है, एनालिसिस करता है, तब रिस्पॉन्स करवाता है। कहने का मतलब ये ध्वनि ही नहीं, हमारे आसपास के वातावरण में जो भी परिवर्तन होता है, चाहे कोई ध्वनि या आप किसी चीज को देख रहे हैं, देख के कह रहे हैं हाँ ये तो ये तो तंत्रिका तंत्र लिखा हुआ है, तो कैसे समझा? आंखों ने देखा और देख करके ब्रेन को भेजा, ब्रेन ने समझा कि क्या लिखा है। या दोस्तों आप देखिए हमारे आसपास अगर हम बारिश से भीग रहे हैं तो हम तुरंत उसका अनुभव कर लेते हैं कि हमको बारिश से भीग रहे हैं। अगर हम आग से जलते हैं तो हम समझ जाते हैं कि हम आग से जल रहे हैं। अगर कोई हमें पिन से चुभोता है तब भी हम समझते हैं कि कोई हमको चुभो रहा है। कोई हमको गुदगुदी करता है तब भी हम जानते हैं। हमारे आसपास के वातावरण में अगर कोई परिवर्तन हो जाए, कोई भी परिवर्तन, उस परिवर्तन को तुरंत हम लोग महसूस करके उसके हिसाब से प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं। हम हर एक परिवर्तन को महसूस करके रिस्पॉन्स देते हैं। तो आखिर इसमें किसकी भूमिका होती है दोस्तों? इसमें नर्वस सिस्टम की, इसमें तंत्रिका तंत्र की भूमिका होती है। तो तंत्रिका तंत्र है क्या साथियों? आप ध्यान से देखिए यहां पर अगर मैं तंत्रिका तंत्र की बात करूं तो इस चित्र को आप देख रहे होंगे, ये आपके देखिए दोस्तों आपका ब्रेन है, ये पूरी बॉडी है। इस पूरी बॉडी में आप देख रहे हैं रस्सी या धागे के धागे के जैसी रचनाएं पूरी बॉडी में फैली हुई हैं। ये रस्सी या धागे जैसी जो रचनाएं होती हैं इन्हीं को हम तंत्रिकाएं कहते हैं। तो हमारे शरीर में तंत्रिकाओं का पूरा एक जाल फैला हुआ है। हमारे शरीर में तंत्रिकाओं का पूरा एक जाल फैला हुआ है। ये तंत्रिकाएं हमारे हर एक अंग के पास होती हैं। आपकी उंगली से लेकर के पूरे हाथ से पूरे देखिए दोस्तों पूरी बॉडी में होती हैं। यानी कि अगर कहीं पर भी आप कुछ महसूस करेंगे तो ये तंत्रिकाएं तुरंत उस संदेश को भेजेंगी ब्रेन के पास और फिर ब्रेन उसको एनालिसिस करेगा, उस पर विचार विमर्श करेगा और फिर प्रतिक्रिया व्यक्त करेगा। अगर आपके हाथ में, अगर आपके पैर में कुछ लगा, चोट लगी, दर्द हुआ, कुछ भी हुआ, तुरंत यहां से संदेश कहां जाएगा? ब्रेन के पास, और वहां से फिर दोस्तों क्या आएगा? आदेश आएगा क्या करना है। तो तंत्रिकाएं क्या होती हैं? तंत्रिका तंत्र हमारे पूरे शरीर में पतले पतले धागे नुमा फैली हुई वे रचनाएं होती हैं जो सोचने, समझने, याद रखने, अनुभव, प्रेरणा इत्यादि सब क्रियाओं को नियंत्रित करती हैं, संचालित करती हैं। तो तंत्रिका तंत्र केवल ब्रेन में नहीं होता, ये पूरी बॉडी में फैला हुआ है, एक रस्सी नुमा रचनाएं ये होती हैं। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं तो क्या कह सकते हैं, कहेंगे कि हमारे शरीर में, हमारे शरीर में सोचने, समझने, स्मृति रखने, प्रेरणा, अनुभव आदि क्रियाओं को, आदि क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला, नियंत्रित करने वाला वाला तंत्र तंत्रिका तंत्र कहलाता है। ओके, तो आप यहां पर देख लीजिए दोस्तों किस प्रकार से हम लोग इसको डिस्क्रिप्टिव में भी लिख सकते हैं। और दोस्तों कहेंगे तो तंत्रिका तंत्र होता है यह संपूर्ण शरीर में, संपूर्ण शरीर में पतले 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 धागेनुमा धागेनुमा फैली हुई संरचनाएं होती हैं, होती हैं जो वातावरण में हो रहे हो रहे परिवर्तनों की सूचना की सूचना संवेदी अंगों। अब यहां कह रहा है कि यह संपूर्ण शरीर में पतले पतले धागेनुमा फैली हुई वह रचनाएं होती हैं जो वातावरण में हो रहे परिवर्तन की सूचना विभिन्न संवेदी संवेदी अंगों संवेदी अंगों। अब संवेदी अंग क्या है, जैसे क्या है, दर्द होगी, चोट लगेगी, गर्मी होगी, ठंड लगेगी, तो कैसे महसूस करेंगे आप, त्वचा से।
संवेदी अंग है। कोई दृश्य होगा, कैसे आप देखेंगे? आंखों से, संवेदी अंग है। कुछ स्मेल आएगी, कहीं से कोई फ्रेग्रेंस आएगी, सुगंध आएगी, कैसे महसूस करेंगे आप? नाक से, संवेदी अंग है। कोई ध्वनि सुनेंगे आप, कैसे? कान से, संवेदी अंग है। कुछ खाएंगे, स्वाद लेंगे आप, क्या है? संवेदी अंग है। तो इसके अतिरिक्त और क्या हो सकता है वातावरण में? कोई ध्वनि आएगी, कोई दृश्य आएगा, कोई सुगंध आएगी, तो कोई दुर्गंध आएगी, कोई स्वाद लेंगे आप। तो यह जो है पतले पतले धागे नुमा फैली हुई वह रचनाएं होती हैं जो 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 हमारे वातावरण में हो रहे परिवर्तन की सूचना संवेदी अंगों से प्राप्त करके से प्राप्त करके प्राप्त करके विद्युत आवेग के रूप में, विद्युत आवेग के रूप में रूप में संपूर्ण शरीर में, संपूर्ण शरीर में प्रसारित करती हैं। करती हैं या फिर ब्रेन तक भेजती हैं और ब्रेन उन संदेशों को पढ़ करके उस पर एक्शन लेता है। ब्रेन उसको पढ़ करके उस पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करता है। दोस्तों यह काम होता है हमारे तंत्रिका तंत्र का। पॉइंट यह बनता है यहां पर कि सबसे पहले समन्वय किसमें देखा गया है दोस्तों, और सबसे पहले तंत्रिका तंत्र किसमें देखा गया है। तो यहां देखिए, सर्वप्रथम वह कौन सा जंतु है, वह कौन सा जीव है जिसमें सबसे पहले समन्वय देखा गया, जिसमें सबसे पहले कोऑर्डिनेशन देखा गया। और सर्वप्रथम सर्वप्रथम तंत्रिका तंत्र तंत्रिका तंत्र तंत्रिका तंत्र नर्वस सिस्टम ये किसमें देखा गया? दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। यहां देखिए हम लोग कॉन्सेप्ट के साथ साथ फैक्ट भी ले रहे हैं। साथियों आप जानते होंगे अमीबा के बारे में। अमीबा एक ऐसा जंतु है जिसको हम सबसे छोटा जंतु बोलते हैं। अमीबा स्मॉलेस्ट एनिमल्स है। अमीबा के अंदर नर्वस सिस्टम नहीं होता है, लेकिन इसके बावजूद इसके अंगों में अद्भुत तालमेल देखा गया है। जो अमीबा है सबसे पहले इसके अंग जो है आपस में तालमेल स्थापित करके कार्य करते हैं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि सबसे पहले बिना तंत्रिका तंत्र के अमीबा में नर्व अमीबा में समन्वय देखने को मिला था। अब सबसे पहले नर्वस सिस्टम दोस्तों किसमें, ये कहेंगे हाइड्रा।
साथियों, हाइड्रा एक ऐसा एनिमल जिसमें सबसे पहले सबसे पहले तंत्रिका तंत्र का विकास देखा गया। दोस्तों, किसमें? यह कहेंगे, यह जो है हाइड्रा में देखा गया था। और अगर मैं बात करूं इसके बारे में तो हम कह सकते हैं जो नर्वस सिस्टम होता है ये संपूर्ण शरीर का सबसे जटिल भाग है दोस्तों। क्या बोलेंगे? कहेंगे शरीर का शरीर का सबसे सबसे जटिल हिस्सा यही होता है, जटिल भाग। क्यों? क्योंकि अगर इसमें टूट फूट हुई, अगर इसमें कोई समस्या हुई, अगर ये नष्ट हुआ तो दोबारा फिर रिपेयर नहीं होता है दोस्तों। ये बात आप अच्छी तरह से ध्यान देना। अब दोस्तों अगर मैं आप सभी से आगे की बात करूं तो देखिए हम क्या बोल सकते हैं। यहां जो है तो तंत्रिका तंत्र है, ये बनता कैसे है साथियों? ये बनता है न्यूरॉन सेल से। किससे? ये बनता है न्यूरॉन सेल से दोस्तों। अब ये न्यूरॉन सेल क्या होती हैं, ये न्यूरॉन सेल कैसे बनती है? देखिए जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है साथियों तो उस समय क्या होता है, उस समय तीन जर्म सेल बनती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। तो जो यहाँ, जो यहाँ न्यूरॉन सेल है दोस्तों, ये कैसे बनता है? ये एम्ब्रियोनिक एक्टोडर्म से बनी हुई होती है। कैसे बनते हैं दोस्तों? कहेंगे एक्टोडर्म सेल उत्पत्ति। ओके, यह किससे बनती है? यह बनती है एक्टोडर्म से। अब अगर बात करूं दोस्तों आगे, तो न्यूरॉन सेल करती क्या है? तो यह तंत्रिका तंत्र की इकाई है, तंत्रिका तंत्र की इकाई। चूंकि जो संपूर्ण तंत्रिका तंत्र है वह कैसे बनता है? वह न्यूरॉन सेल से ही बना होता है। तो असंख्य लगभग 100 अरब न्यूरॉन पूरी बॉडी में है। कितने? 100 अरब। तो 100 अरब न्यूरॉन मिलकर के हमारी बॉडी का निर्माण करते हैं दोस्तों। और ये काम क्या करते हैं दोस्तों, इनका काम क्या होता है? तो इनका कार्य होता है सूचनाओं का आदान प्रदान, सूचनाओं का आदान प्रदान। तो जो न्यूरॉन सेल आप देखते हैं ये क्या करती हैं? ये सूचनाओं का आदान प्रदान करती है संपूर्ण बॉडी में। जैसे कि अब मेरा मन क्या लिखने का, तो मैं लिख रहा हूं, लेकिन कैसे? मेरा जो ब्रेन है यहां से आदेशित कर रहा है मेरे हाथों को कि लिखो, तब मैं यहां पर लिख रहा हूं। दोस्तों ये कैसे संभव हो रहा है? न्यूरॉन से। क्योंकि न्यूरॉन यहां आदेश देने वाला भी है और न्यूरॉन यहां मेरे हाथों को भी आदेश देने वाला है, और न्यूरॉन दोस्तों क्या है यहाँ पर लिख, लिखवाने वाला भी है। तो दोस्तों ये क्या करता है? सूचनाओं का आदान प्रदान करता है दोस्तों। और हम कह सकते हैं सबसे बड़ी बात जो पूछता है बार बार परीक्षा में, वह यह साथियों कि यह क्या है? यह नॉन डिविजिबल सेल है, नॉन डिविजिबल सेल का मतलब ये होता है कि ये ऐसी कोशिका है जिसमें विभाजन नहीं होता। सबसे बड़ी बात, ये ऐसी कोशिका है जिसमें विभाजन की प्रक्रिया देखने को नहीं मिलती। दोस्तों, यानी हम कह सकते हैं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट जो मैं आपसे बोल रहा हूं कि ये कई बार पूछा गया है कि वह कौन सी कोशिका है जिसमें विभाजन नहीं होता। तो दोस्तों आप यहां पर बोल सकते हैं कि यह नर्वस सिस्टम जो न्यूरॉन सेल होती है इसमें कोई विभाजन की प्रक्रिया देखने को नहीं मिलती है। अब यहां दोस्तों एक पॉइंट और है, वह यह है कि जो न्यूरॉन सेल है यह क्या है, सबसे लंबी कोशिका है, सबसे लंबी कोशिका। अगर इसके बारे में हम देखें तो क्वेश्चन ये बनता है कि सबसे लंबी कोशिका कौन सी है दोस्तों, तो न्यूरॉन सेल होती है। ओके, कितनी, लगभग 90 सेंटीमीटर से ये लगभग 100 सेंटीमीटर तक होती है न्यूरॉन सेल। इसके अलावा कहते हैं कि इनकी जो संख्या होती है, संख्या कितनी, लगभग 100 अरब इनकी संख्या होती है, 100 अरब। दोस्तों सर्वाधिक न्यूरॉन कहाँ होते हैं, तो सर्वाधिक नंबर ऑफ न्यूरॉन सेल यह जो है आपके ब्रेन में होते हैं, मस्तिष्क में। तो सबसे अधिक न्यूरॉन कहाँ होंगे दोस्तों, ये हमारे मस्तिष्क में होते हैं। अब यहां पर हमने डिस्कस कर लिया है किसके विषय में दोस्तों, तंत्रिका तंत्र के बारे में कि क्या होता है। तो हमारे शरीर में सोचने, समझने, स्मृति रखने, प्रेरणा, अनुभव आदि को नियंत्रित करने वाले तंत्र को हम क्या कहते हैं, तंत्रिका तंत्र कहते हैं। और तंत्रिका तंत्र हमारी पूरी बॉडी में पतले पतले धागेनुमा, दोस्तों हमारी पूरी बॉडी में पतले पतले धागेनुमा फैली हुई वह रचनाएं होती हैं जो वातावरण में हो रहे किसी भी परिवर्तन की सूचना को विभिन्न संवेदी अंगों से प्राप्त करके हमारे ब्रेन को पहुंचाती है और ब्रेन आदेशित करता है और उसके हिसाब से फिर प्रतिक्रिया हमारी पूरी बॉडी में होती है। ये काम तंत्रिका तंत्र का होता है। अब तंत्रिका तंत्र कैसे बनता है भैया, ये बनता है न्यूरॉन सेल से। न्यूरॉन की उत्पत्ति क्या है, एम्ब्रियोनिक एक्टोडर्म। और जो न्यूरॉन सेल होती है इसी को हम तंत्रिका तंत्र की इकाई कहते हैं और यही सूचनाओं का आदान प्रदान करती है, यही पूरी बॉडी में भ्रमण करके कार्य करती है। कहते हैं कि ये नॉन डिविजिबल सेल है, मतलब अविभाज्य कोशिका है। ये ऐसी कोशिका है जिसमें विभाजन नहीं होता, मतलब अगर ये कोशिका नष्ट हो गई तो पुनः उसका निर्माण नहीं होता है। आप जानते होंगे कहा गया है कि ओमनी सेलुला ई सेलुला, मतलब बिरचो साहब ने कहा था आधुनिक कोशिका सिद्धांत में कि ओमनी सेलुला ई सेलुला मतलब पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएं बनती हैं, लेकिन न्यूरॉन सेल में ऐसा नहीं है, इसमें पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएं नहीं बनती हैं। अगर ये नष्ट हो गई तो समझो बनने वाली फिर नहीं है। और सबसे लंबी कोशिका होती है लगभग 90 से 100 सेंटीमीटर और संख्या 100 अरब होती। सबसे अधिक कहाँ दोस्तों, ये हमारे ब्रेन में होता है।
अब यहाँ देखिए, छोटी सी बात मैं करूँगा आप सभी से कि संवेदी अंग दोस्तों कौन-कौन से होते हैं हमारी बॉडी में। आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, कुछ संवेदी अंग ऐसे हैं जो मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। अगर मैं इन संवेदी अंगों के बारे में बात करूँ दोस्तों तो ये करते क्या है। जैसे सबसे पहला क्या है, त्वचा है। त्वचा मतलब दोस्तों स्किन है। अब जो स्किन है इसमें होता है मैकेनो रिसेप्टर, मैकेनो रिसेप्टर। दोस्तों ये क्या करता है, यह कहीं पर भी ठंडी, गर्मी, गर्मी या दर्द इसको महसूस करता है। क्यों? यह ठंडी, गर्मी और दर्द को सीधे ब्रेन तक भेजता है और ब्रेन कहेगा हाँ ठंडी है दर्द। आप जानते हैं भाई जो ब्रेन हमारा होता है, ब्रेन में थैलेमस है, थैलेमस ठंडी गर्मी को और दर्द को महसूस करवाता है। तो मतलब जो हमारी स्किन है सीधे ये कनेक्ट किससे, हमारे ब्रेन के थैलेमस से दोस्तों। इसके बाद देखिए क्या होता है संवेदी अंगों में। अगर हम आगे देखें दोस्त तो आगे देखिए क्या होता है, आगे आपकी आँखें होती हैं। जो आपकी आँखें होती, जो हमारी आँखें होती हैं, आई फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है, इसमें होता है फोटो रिसेप्टर, फोटो रिसेप्टर होता है। और हमारी आँखें कैसे काम करती हैं दोस्तों, यह किसी भी दृश्य को, किसी भी दृश्य को देखती है, देखने में काम आती है दोस्तों। किसमें? दृश्य देखने में काम आती है। उसके अलावा अब अगर हम आगे देखें तो दोस्तों देखिए आगे क्या है, अगर नेक्स्ट देखा जाए तो आगे है नाक, नाक, नोज। अब इसमें दोस्तों क्या होता है, इसमें होता है ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर। तो हर जगह कुछ ना कुछ रिसेप्टर्स होते हैं और ये क्या करता है दोस्तों, ये क्या करेगा, यह सुगंध और दुर्गंध के लिए, सुगंध और दुर्गंध के लिए क्या होता है, जिम्मेदार होती है। और इसके अलावा आप देखेंगे कि आगे है जीभ। तो आपको पता है भाई जो जीभ हमारी होती है, टंग, दोस्तों जीभ में क्या होता है, जीभ में बहुत सारी स्वाद कलिकाएँ होती, टेस्टिंग बर्ड्स होते हैं। तो टेस्टिंग बर्ड्स होते हैं, ये क्या करते हैं, हमें विभिन्न प्रकार के भोज्य पदार्थों का स्वाद करवाते हैं। तो ये हमें स्वाद प्रदान करती है, मीठे का, तीखे का, खट्टे का, नमकीन का दोस्तों, या फिर उमामी स्वाद। आप देखिए जो जीभ होती है इसके आगे वाले भाग से मीठा स्वाद, पीछे वाले भाग से कड़वा या तीखा स्वाद, जो पार्श्व भाग होता है साइड में वहाँ से खट्टा स्वाद, और जो मध्य पार्श्व होता है वहाँ से नमकीन स्वाद। लेकिन जो इसका मध्य भाग होता है वो स्वादहीन होता है। ये बातें भी आप अपने संज्ञान दोस्तों रखिएगा।
तो यहाँ हमने देखा कि दोस्तों कुल कितने हुए, तो यहाँ हम कहेंगे त्वचा हो गई दोस्तों, आंख है, नाक है, जीभ है, और क्या होता है दोस्तों, और यहां पर देखिए कान होता है। कान, कान क्या करेगा दोस्तों, जो हमारे कान होते हैं यह ध्वनि सुनते हैं। यह ध्वनि सुनने में, ध्वनि सुनने में हमारी सहायता करते हैं। किसी भी ध्वनि को ये सुन करके, इसमें होते हैं साउंड रिसेप्टर, ये ध्वनि को सुन करके तुरंत यहाँ पर न्यूरॉन होगा, वह न्यूरॉन तुरंत इस मैसेज को ब्रेन को देगा। अब ब्रेन उसको मैसेज का एनालिसिस करेगा, एनालिसिस करने के बाद तब जाकर के आपके हाथों को आदेशित करेगा। जैसे मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, समझा रहा हूँ आपको, तो आपसे मैं बातें कर रहा हूँ, तो मेरी बातें आप सुन रहे होंगे किसके द्वारा, कान के द्वारा। तो कान से मेरी बात आप सुन रहे हैं। अब ये कान केवल सुन रहा है, लेकिन यहां से जो ध्वनि है, इस ध्वनि को ब्रेन तक पहुंचाने के लिए न्यूरॉन होता है। न्यूरॉन ध्वनि को पहुंचाएगा ब्रेन तक, और ब्रेन उस ध्वनि पर एनालिसिस करता है, उसका बाकायदा उसको क्या करता है, एनालिसिस करेगा, उसको विश्लेषित करेगा, उसके बाद उसको सेव करेगा, फिर समझेगा क्या करना है। तो आपके हाथों की पेशियों को कहेगा चलो भाई लिखो, तो आप लिखोगे। इस प्रकार से दोस्तों कार्य करता है। तो ये सभी संवेदी अंग दोस्तों कहाँ होते हैं, ये हमारी बॉडी में होते हैं। अब अगर हम दोस्तों इसके अतिरिक्त बात करें कि जो तंत्रिका तंत्र है उसकी इकाई क्या है, न्यूरॉन। तो न्यूरॉन आखिर होती क्या है, कैसी कोशिका होती है, किस प्रकार से कार्य करती है, तो दोस्तों आइए हम यहां पर न्यूरॉन सेल के बारे में बात करें। तो यह एक प्रकार की न्यूरॉन सेल है, तंत्रिका कोशिका है। तंत्रिका कोशिका देखिए ऐसे ही होती है। यहां पर मैं इसको मेंशन कर दे रहा हूं, इसका नाम यहां दोस्तों मैं लिख दे रहा हूं कि इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम कहते हैं न्यूरॉन सेल। ये क्या है, ये न्यूरॉन सेल है। तो दोस्तों ऐसी होती है न्यूरॉन सेल, इसको आप ध्यान से देखिए। अब यहां अगर मैं बात करूं कैसे ये काम कर रही है, कैसे ये फंक्शन करती है, तो आप ध्यान से देखिए दोस्तों, पूरी बॉडी में ये न्यूरॉन सेल फैली हुई है, पूरी बॉडी में, ठीक है ना। तो लाखों करोड़ों न्यूरॉन सेल हमारी पूरी बॉडी में, यहां से लेकर पूरी बॉडी में फैली हुई है हर जगह पर। लंबी कितनी होती है, लगभग 90 से 100 सेंटीमीटर। तो कुछ न्यूरॉन ऐसे हैं जो यहां से लेकर के इतने लंबे हैं, आके सीधे ब्रेन से हमारे जुड़े हुए हैं दोस्तों, ऐसे। तो यहां पर अगर मैं न्यूरॉन सेल की बात करूं सो यह कैसे कार्य करती है, सबसे बड़ा मुद्दा दोस्तों हमारा यही जानने का है। तो देखिए जाहिर सी बात है कि जो न्यूरॉन सेल होती है, इसके कार्य करने का जो तरीका होता है वो कुछ ऐसा होता है कि सभी संवेदी अंगों से ये संदेश को प्राप्त करती है और संदेश को प्राप्त करके ब्रेन को भेजती बस, और उसके बाद ब्रेन से जो आदेश होता है उस आदेश को यह लेकर के आती है, अंगों को कहती कि आपको ये करना है बस।
अब मेरी बात को आप समझिए दोस्तों, जैसे होता क्या है, हमारी बॉडी में क्या होते, संवेदी अंग होते कितने? पांच आपने देखा, क्या क्या? कान, आंख, नाक, त्वचा, जीभ। अब ये सभी हमारे संवेदी अंग हैं। ये अंग क्या करते हैं, वायुमंडल में किसी भी परिवर्तन को महसूस करते हैं, संवेदना को महसूस करते हैं। अब होता क्या है, कान सुनता है, आंख देखती है, नाक सूंघती है, त्वचा दर्द को महसूस करती, ठंडी गर्मी को महसूस करती है, जीभ स्वाद लेती है। लेकिन इसको समझेगा कौन? तो अब दोस्तों यहां पर क्या होता है, अब यहां पर देखिए न्यूरॉन काम करता है दोस्तों। न्यूरॉन क्या करता है, इन सभी संवेदी अंगों से, इन सभी संवेदी अंगों से जो सूचनाएं होती हैं उसको प्राप्त कर लेता है दोस्तों। क्या? इन सभी संवेदी अंगों से सूचना को प्राप्त करता है दोस्तों। कौन लेता है? तो ये लेता है न्यूरॉन। ओके दोस्तों, क्या होता है, जो न्यूरॉन यहां पर देख रहे हो आप सभी लोग, यहां पर ये क्या करता है, ये सभी संवेदी अंगों से सूचनाओं को क्या करता है, प्राप्त कर लेता है दोस्तों। प्राप्त करके क्या करेगा, यह भेजेगा यहां पर, इस भाग में भेजता है और सूचनाएं फिर यहां से यहां पहुंचती हैं और यहां से फिर अगले न्यूरॉन में या यहीं से फिर ब्रेन तक पहुंच जाती हैं। उसके बाद फिर ब्रेन क्या करेगा, आदेश देगा, सूचनाएं फिर ऐसे वापस आती हैं। तो अगर दोस्तों मैं बात करूं इसके बारे में, देखिए सबसे पहले यहां समझिए आप लोग कि कौन-कौन सा भाग है दोस्तों। जो ये भाग है इसको हम कहते हैं डेंड्रॉन, इसको हम कहते हैं डेंड्रॉन, डेंड्रॉन। दोस्तों ये क्या होता है, ये होता है साइटॉन। इसको अगर आप समझेंगे तो बड़ी मजा आएगी समझने में। ये साइटॉन होता है। और दोस्तों ये क्या है, ये एक्सॉन है, एक्सॉन। दोस्तों ये क्या है, ये होता है सिनेप्टिक लोब होता है, छोड़िए इसको। दोस्तों ये क्या है, ये होता है सिनेप्स, जो बीच वाला भाग ये होता है, इसको हम बोलते हैं सिनेप्स। तो ये चार भाग के बारे में आपको जानना है आपके इस तंत्रिका तंत्र में। आप कहेंगे कि सर ये कौन सा कीड़ा है, भाई ये वही कीड़ा है जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारी बॉडी में है दोस्त। होता यह है कि यहां जो डेंड्रॉन आप देख रहे हो दोस्तों, ये पॉइंट जो निकला हुआ है ऐसे, ये डेंड्राइट्स, डेंड्रॉन का भाग दोस्तों। तो जो यहां पर ये पॉइंट आप देख रहे हैं, यही जो डेंड्रॉन है, यही डेंड्रॉन सभी संवेदी अंगों से सूचनाओं को प्राप्त करके साइटॉन को भेजता है। ये साइटॉन कुछ चेंजिंग करके एक्सॉन को भेजता है और ये एक्सॉन सूचनाओं को आगे ऐसे बढ़ाता रहता है। समझो आप लोग दोस्तों केवल तो कहेंगे कि संवेदी अंगों से, यहां दोस्तों जो डेंड्रॉन, डेंड्रॉन, जो डेंड्रॉन है ये क्या करेगा, डेंड्रॉन सूचना को को रासायनिक ऊर्जा के रूप में, किसमें? रासायनिक ऊर्जा के रूप में प्राप्त करता है, ऊर्जा के रूप में प्राप्त करता है, प्राप्त करता है। तो दोस्तों हम बोल सकते हैं जो यहाँ डेंड्रॉन है ये सभी संवेदी अंगों से, सभी संवेदी अंगों से सूचना को रासायनिक ऊर्जा के रूप में प्राप्त करता है। कौन? डेंड्रॉन। इसके बाद दोस्तों सूचनाएं कहां पहुंचती हैं? ये पहुंचती हैं साइटॉन में। फिर समझिए, सभी संवेदी अंगों से ये डेंड्रॉन इनकी सूचनाओं को, ध्वनि को, दृश्य को, गंध को या दर्द को, गर्मी को, स्वाद को, इन सभी को क्या होता है, डेंड्रॉन रासायनिक ऊर्जा के रूप में प्राप्त करके साइटॉन को भेजता है। साइटॉन क्या करता है, सूचना को, सूचना को रासायनिक ऊर्जा से, रासायनिक ऊर्जा से, ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में बदलता है, विद्युत ऊर्जा में बदलता है, बदलता है। कहने का मतलब यह है कि जो यहां आप साइटॉन देख रहे हो, ये साइटॉन क्या करेगा, जो सूचनाएं इसको डेंड्रॉन से प्राप्त हो रही है, इस साइटॉन को जो सूचनाएं डेंड्रॉन से मिलती हैं वह रासायनिक ऊर्जा के रूप में मिलती हैं, केमिकल एनर्जी के रूप में मिलती हैं। लेकिन साइटॉन जो होता है ये कोशिका की, ये जो है न्यूरॉन सेल की पूरी सेल बॉडी होती है, इसी माइटोकॉन्ड्रिया सारे अंग होते हैं। ये क्या करता है, ये उन सूचनाओं को रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है, चेंज कर देता है और चेंज करके एक्सॉन को भेजता है। अब यहां जो एक्सॉन आप देख रहे हो साथियों, क्या करता है एक्सॉन, ये क्या करेगा, यह सूचना को, सूचना को विद्युत ऊर्जा के रूप में, के रूप में अगले, अगले न्यूरॉन तक भेजता है, अगले न्यूरॉन तक भेजता है, तक भेजता है। यानी जो ये एक्सॉन होता है सूचनाओं को फिर अगले न्यूरॉन तक भेज देता है। अब दोस्तों क्या होता है देखिए आगे, अगर हम यहां पर आगे देखेंगे ना तो होता यह है कि यहीं देखिए फिर से एक न्यूरॉन शुरू होता है दोस्तों, यहीं पर, यहां देखिए सूचनाएं यहीं तक आती हैं, यहां देखिए यहां पर फिर से एक न्यूरॉन शुरू है और इसमें भी सेम चीजें होती हैं, डेंड्रॉन होते हैं, डेंड्रॉइड दोस्तों होते हैं ऐसे ही, ओके। अब होता क्या है कि जैसे ही सूचनाएं यहाँ इस न्यूरॉन से निकलती हैं और वापस दोस्तों यहाँ पहुँचती हैं आगे खुले स्थान पर, तो फिर क्या होता है? फिर सूचनाएँ रासायनिक ऊर्जा बन जाती हैं, रासायनिक ऊर्जा के रूप में बदल जाती है। और फिर से जो यहाँ डेंड्रॉन दिख रहे हैं, ये सूचनाओं को फिर से ग्रहण कर लेते हैं रासायनिक ऊर्जा के रूप में। यानी सूचनाएँ जैसे ही आपके तंत्रिका से बाहर निकलेंगी वो क्या बन जाएँगी? वो फिर से रासायनिक ऊर्जा बन जाती हैं। तो दोस्तों हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि सभी संवेदी अंगों से सूचनाओं को डेंड्रॉन रासायनिक ऊर्जा के रूप में प्राप्त करके साइटॉन को भेजता है और साइटॉन इन सूचनाओं को रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा के रूप में बदलता है और बदल कर दोस्तों किसको भेजता है? एक्सॉन को। और एक्सॉन इन सभी सूचनाओं को एक न्यूरॉन से अगले को भेज देता है दोस्तों, यानी इसमें भेज देता है। जैसे सूचनाएँ न्यूरॉन से बाहर निकलती हैं वह पुनः रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती हैं और यहाँ डेंड्रॉन फिर से इनको प्राप्त करता है और फिर भेजता है साइटोन के पास। साइटोन फिर से इन सूचनाओं को रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा के रूप में चेंज कर देता है। तो कहने का मतलब यह है कि सूचनाएँ दोस्तों एक न्यूरॉन से अगले को, अगले से अगले को, अगले से अगले को, अगले से अगले को ऐसे पहुँचती हैं और फाइनली ब्रेन तक पहुँच जाती हैं। और आदेश भी ऐसे ही एक न्यूरॉन से अगले को, अगले से अगले को, अगले से अगले को दोस्तों ऐसे ही पहुँच जाता है। ओके, सो दोस्तों हम कह सकते हैं यहाँ पर कुछ विशेष पॉइंट ये है, जैसे कि सबसे दोस्तों पहले क्या है, डेंड्रॉन है। दोस्तों ये क्या होता है, इसको हम कह सकते हैं रिसीवर। दोस्तों ये क्या है, यह होता है रिसीवर। क्यों बोलेंगे इस रिसीवर? क्योंकि कहेंगे कि संवेदी अंगों से, संवेदी अंगों से, अंगों से सूचना रासायनिक ऊर्जा के रूप में प्राप्त करता है, रासायनिक ऊर्जा के रूप में प्राप्त करता है, के रूप में प्राप्त करता है, प्राप्त करता है। अब इसके अलावा भाई दोस्तों आगे क्या देखिए, आगे है साइटोन। ये क्या करता है, इसको हम बोलते हैं चेंजर। दोस्तों ये चेंज करता है, कैसे कहेंगे, डेंड्रॉन से प्राप्त सूचनाओं को, डेंड्रॉन से प्राप्त सूचनाओं को, सूचनाओं को रासायनिक ऊर्जा से, रासायनिक ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा से ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा में बदलता है बदलता है। दोस्तों ये कौन करता है? ये कर रहा है साइटोन। अब यहां देखिए अगला हो गया डेंड्रॉन। दोस्तों डेंड्रॉन क्या करता है? सॉरी आगे दोस्तों क्या एक्सॉन है, एक्सॉन क्या करेगा? एक्सॉन, तो आप बताइए एक्सॉन क्या करता है? एक्सॉन सूचनाओं को एक न्यूरॉन से अगले न्यूरॉन को भेजता है। तो कहेंगे इसका कार्य क्या होता है? तो यह कहेंगे साइटोन से प्राप्त सूचना, साइटोन से प्राप्त सूचना को, सूचना को एक न्यूरॉन से, एक न्यूरॉन से दूसरे, दूसरे न्यूरॉन तक भेजता है, तक भेजता है। और इसके अलावा दोस्तों एक नाम यहां पर और देखिए जो मैंने लिया नहीं अभी तक, वो है सिनेप्स। तो दोस्तों सिनेप्स जो होता है, अगर इसकी लोकेशन आप देखोगे तो ये होता कहां पर देखिए, यह दो न्यूरॉन के बीच क्वेश्चन बनता है, बना हुआ है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि दो तंत्रिकाओं को जोड़ने वाला जो भाग है उसे क्या कहते हैं? तो दो तंत्रिकाओं के बीच जो सेतु, जो पुल है, वह होता है सिनेप्स। तो कहेंगे कि दो तंत्रिकाओं को जोड़ता है, दो न्यूरॉन को जोड़ता है। तो दोस्तों कहेंगे कि दो तंत्रिकाओं, दो तंत्रिकाओं के बीच का स्थान, के बीच का स्थान जो होता है दोस्तों उसी को हम कहते हैं सिनेप्स। और दोस्तों यहां पर देखिए एक जो पॉइंट है वो दोस्तों यहां जो मैंने पॉइंट बनाया है इस तरह से, इसको हम कहते हैं सिनेप्टिक न्यूरोट्रांसमीटर। दोस्तों न्यूरोट्रांसमीटर एक ऐसा भाग है जो अपने आसपास के न्यूरॉन को फाइंड करता है कि हमारे आसपास कौन सा न्यूरॉन है और जल्दी से उसको सूचना भेज दो। मतलब जो सूचनाएं इस न्यूरॉन के अंदर हैं वह सूचनाओं को जो यहाँ पर न्यूरोट्रांसमीटर होता है, यहीं पर दोस्तों जो डॉट बनाया मैंने ऐसे होता है, ये क्या करता है, सर्च करता है कि सबसे नजदीकी न्यूरॉन कौन है और उसी सूचनाएं देनी है। तो इसको हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। अब दोस्तों जो तंत्रिकाएं होती हैं, तंत्रिकाएं देखिए कई प्रकार की, लगभग तीन प्रकार की होती हैं दोस्तों। कैसे कार्य करती, मैंने क्या बोला कि सूचनाएं एक न्यूरॉन से अगले न्यूरॉन तक पहुंचती है। इस बात को आप समझिए, जैसे क्या हुआ, जैसे कि आपका हाथ ये है और आप खड़े हैं, मैं खड़ा हूं ऐसे, और मुझे किसी मच्छर ने जोर से काटा। जैसे मुझे मच्छर काटेगा तुरंत यहां से वह दर्द त्वचा में उपस्थित मैकेनोरिसेप्टर महसूस करेगा दोस्तों, और किसको देगा, न्यूरॉन को देगा। न्यूरॉन तुरंत इस दर्द को लाएगा, तुरंत कहां पर, भागते भागते आएगा, ब्रेन तक। दोस्तों लाएगा ब्रेन तक मतलब समझो यहाँ पर एक सेना है और ब्रेन क्या दोस्तों हमारा राजा हमारा है। तो जो सेना और न्यूरॉन है, जैसे दर्द हुआ मच्छर ने काटा तो इसका मतलब दुश्मन ने अटैक किया। तो जो यहाँ पर सेना है उसने देखा कि दुश्मन ने अटैक कर दिया, मच्छर ने काट लिया है, तो तुरंत भागते भागते मतलब तुरंत जो न्यूरॉन है उस दर्द की सूचना को लाता तुरंत उसके पास, लाता तुरंत ब्रेन के पास। ब्रेन से कहता है कि साहब अटैक हुआ है, तो ब्रेन कहता है अच्छा अटैक हुआ है, तो किसने अटैक किया है? तो ब्रेन देखता है कि ब्रेन तुरंत दोस्तों कहता है आंखों से, जरा देखो कौन है, तुरंत आंखें देखती है अरे मच्छर है। तो ब्रेन कहता है मच्छर ने अटैक किया है, राजा है दोस्तों। तो ये क्या करता है, अब ये जो है उस अटैक को देखता है और आदेशित करता है किसको, जो तंत्रिकाएं काम करने वाली होती है उनसे कहता है कि अटैक करो। तुरंत वो तंत्रिकाएं आती हैं, हाथ की पेशियों से बोलती हैं और हाथ की पेशियां मारती हैं पट, खत्म मच्छर। तो आप देखिए दोस्तों ऐसे ही होता है, जो संदेश होता है एक न्यूरॉन से अगले को, अगले से अगले को, अगले से अगले को, और वो पहुंचता है ब्रेन तक, और ब्रेन देखता है कि कौन काट रहा है, मच्छर काट रहा है। फिर तुरंत ब्रेन कहता है काम करने वाली कोशिकाओं से कि तुरंत अटैक करो, वह कोशिकाएं तुरंत अटैक कर देती है मच्छर। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों यहां देखिए जो तंत्रिकाएं होती हैं वह कितनी होती हैं, वह मुख्यतः तीन प्रकार की होती हैं। अगर देखें हम लोग तंत्रिका कोशिका, तंत्रिका कोशिका, कोशिका दोस्तों लगभग ये तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी आइए समझते हैं। अगर इस पर मैं बात करूं मैं आप सभी से, तो तंत्रिका कोशिकाएं तीन प्रकार की कौन कौन सी होती है साथियों। इसमें देखिए एक ऐसी तंत्रिका होती है जिसको हम कहते हैं चालक तंत्रिका। दोस्तों एक होती है संवेदी तंत्रिका, संवेदी, तो यहां कहेंगे एक होती है संवेदी तंत्रिका, संवेदी तंत्रिका, संवेदी तंत्रिका मतलब ये है सेंसरी न्यूरॉन। दोस्तों एक होती है चालक तंत्रिका मतलब मोटार न्यूरॉन, और एक है मध्यस्थ तंत्रिका मतलब इंटरमीडिएट न्यूरॉन, इंटरमीडिएट न्यूरॉन। तो न्यूरॉन कुल तीन प्रकार का हो गया यहां पर आप देख सकते हो। एक है सेंसरी न्यूरॉन, दोस्तों एक क्या देखिए, एक है सेंसरी न्यूरॉन दोस्तों, एक क्या है, एक है मोटार न्यूरॉन दोस्तों, एक यहाँ पर क्या है, वह है इंटरमीडिएट न्यूरॉन, इंटरमीडिएट न्यूरॉन। दोस्तों अगर देखिए मैं इन सब पर बात करूं तो देखिए ये कैसे कार्य करते हैं और किस तरह से कार्य करते हैं। तो समझने वाली बात है दोस्तों, जो यहाँ संवेदी वाला है इसका मतलब जाहिर सी बात है कि संवेदी अंगों से सूचनाओं को प्राप्त करता होगा दोस्तों। इसको हम बोलते हैं रिसीवर। इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको हम बोलते हैं रिसीवर। मतलब यह वह सेना है जो दुश्मन देश की सूचनाओं को लेकर के आता है। यह वह सेना है, वह सैनिक है जो दुश्मन देश की सभी सूचनाओं को लेकर के आता है दोस्तों, समझिए आप लोग। इसके बाद दोस्तों यह क्या है, यह होता है इफेक्टर, मतलब यह वही सेना है, ये वह सैनिक है जो लड़ाई करने वाला है, ये प्रभाव डालता है दोस्तों। और ये क्या है, यह जो है दोनों को दोस्तों जोड़ता है, यह जो है मध्य में काम करता है। समझिए किस प्रकार से। तो ये क्या करता है, ये संवेदी अंगों से, किससे, संवेदी अंगों से, अंगों से सूचना प्राप्त करता है, प्राप्त करता है, करता है। और दोस्तों प्राप्त करके किसको भेजता है, यह भेजता है स्पाइनल कॉर्ड को। और ये कहां भाई, ये देखिए दोस्तों हमारी रीढ़ की रस्सी जो पीछे वाली होती है, ये रीढ़ की रस्सी दोस्तों पीछे, इसको हम मंत्री बोल सकते हैं। ये क्या है, ये सूचना लाने वाला सैनिक है दोस्तों, सूचना प्राप्त करता है दुश्मन देशों से। और ये क्या है, ये हमारा मंत्री है, महामंत्री। और महामंत्री फिर उस सूचना किसको देता है, वह देता है दोस्तों किसको, मस्तिष्क को, मस्तिष्क को। ओके दोस्तों, अब मस्तिष्क क्या करेगा, प्राप्त सूचना पर विश्लेषण और आदेश देगा दोस्तों। क्या करेगा, और आदेश देगा। ओके, और इसके बाद दोस्तों जब आदेश मिल जाएगा तो अब काम शुरू होगा इसका, इसका दोस्तों आदेश पाते ही ये क्या करेगा, मस्तिष्क के आदेश को, मस्तिष्क के आदेश को, आदेश को यह कहेगा दोस्तों किससे, यह कहेगा पेशियों से, पेशियों से कहेगा दोस्तों। जो पेशियां क्या करेंगी, ये रिस्पॉन्स करेंगी। ओके दोस्तों, इस तरह से कार्य इसका हो गया। यह मेन, यह जो है इफेक्ट डालना होता है, मस्तिष्क से प्राप्त आदेश को किससे कहेगा, पेशियों से कहेगा, और पेशियां अपना कार्य करेंगी। दोस्तों इसके बाद देखिए क्या होता है, तो यह कहेंगे यह दोनों को जोड़ता है, तो यह दोनों को आपस में जोड़ता है, आपस में जोड़ता है, जोड़ता है।
ओके, तो जैसे मच्छर वाली बात मैंने आपसे कही, जैसे मच्छर ने काटा, दर्द हुआ, तुरंत यहां पर क्या दोस्तों था, यहां पर था सेंसरी न्यूरॉन, मतलब यहां पर था सैनिक, सूचना देने वाला। यह सैनिक सूचना को सीधे अब प्राप्त करेगा और डायरेक्टली यह जो है महाराज तक नहीं पहुंच सकता, मतलब ब्रेन तक नहीं पहुंच सकता। इसलिए यह सैनिक ने क्या किया, सूचनाओं को किसको दिया, महामंत्री को, मतलब स्पाइनल कॉर्ड को। महामंत्री ने क्या किया, ये जाते हैं महाराज के पास, उनसे बोलते हैं महाराज ऐसी ऐसी बात है। तो महाराज ने क्या किया, इन्होंने क्या किया, इन्होंने किया विश्लेषण और फिर दिया आदेश कि मच्छर ने काटा, अटैक तो करना पड़ेगा दोस्तों। अब जब आदेश दिया दोस्तों, किसको दिया, फिर दिया, फिर दिया मंत्री को, महामंत्री को। और दोस्तों महामंत्री ने किससे कहा, इनसे, मोटार न्यूरॉन से कहा कि चलो भाई आदेश मिल चुका है। और मोटार न्यूरॉन ने किसको कहा, इसने कहा पेशियों को कि पेशियां अटैक करो। तुरंत पेशियां अटैक करती, मच्छर राम स्वाहा। तो दोस्तों इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ये कार्य हमारी बॉडी में चलता रहता है। कोई सेंसरी, कोई जो है सूचनाओं को प्राप्त करता है, कोई आदेश को मानता है। जैसे इस चीज को आप और भी अच्छे समझ सकते हैं दोस्तों, कुछ इस प्रकार देखिए। जैसे मान लीजिए अभी हम गांव में हैं और हमने क्या किया दोस्तों, हमने जलाया हुआ है अलाव, और अलाव जलाया हुआ है और यहां से देखिए आग निकल रही है, ये दोस्तों आग निकल रही है, और हम यहां देखिए आग से अपना हाथ सेक रहे हैं। ठंडी का मौसम जब आता है तो दोस्तों ठंडी के मौसम में ये चीजें बहुत देखने को मिलती है दोस्तों। अब क्या हुआ देखिए, हमने आग जलाया हुआ है, ऐसे आग सेक रहे हैं दोस्तों। हम आग जब, जब यहां पर हम आग सेकते तो क्या होता है देखिए, हम यहां पर आग सेक रहे हैं तो अब यहां से क्या निकलेगा, यहां से निकलेगी गर्मी, जिसको हम कहेंगे उद्दीपन। तो दोस्तों यहां से क्या निकलता है, यहां से निकलता है स्टिमुलस, यहां से निकलता है वह उद्दीपन। दोस्तों कौन सा उद्दीपन, गर्मी वाला। और दोस्तों जो गर्मी लगेगी तो यहां से निकलेगा स्टिमुलस, दोस्तों यहां से निकलता है उद्दीपन। और उस उद्दीपन को जैसे मान लो आप सेक रहे हो, गर्मी निकल रही है और आपका हाथ जल गया, तो इसको कौन महसूस करेगा दोस्तों, तो इसको महसूस करती है त्वचा, त्वचा। ओके, यानी हमारी स्किन, हमारी स्किन। और दोस्तों जब जल, जब आप जलोगे ना, जब आपको दर्द होगा तो तुरंत यहां से क्या होता है, यहां दोस्तों होता है, होता है आपकी त्वचा में संवेदी तंत्रिका। और ये तंत्रिका क्या करती है, उस जलने और दर्द के मैसेज को किससे प्राप्त करती है, प्राप्त करती है आपके स्किन से दोस्तों। किससे, आपके स्किन से। ओके दोस्तों, यानी ये क्या है, ये आपकी सेंसरी न्यूरॉन है, सेंसरी न्यूरॉन। दोस्तों इसने क्या किया, इसने दर्द और जलने की संवेदना को स्किन से प्राप्त किया। और स्किन से प्राप्त करने के बाद दोस्तों फिर क्या करती है, फिर इस मैसेज को किसको देगी, फिर देती है मेरु रज्जु को, मतलब मंत्री जी को।
स्पाइनल कॉर्ड को। किसको? स्पाइनल कॉर्ड को। ये मंत्री जी है, ये रीढ़ की हड्डी में होते हैं, इसमें 31 जोड़ी तंत्रिकाएं होती हैं दोस्तों। और इसके बाद क्या होता है, देखिए इसके बाद ये होता है कि यह स्पाइनल कॉर्ड उस, उस आदेश को देता है मस्तिष्क तक, मतलब ब्रेन तक। किसको? ब्रेन को। और दोस्तों ब्रेन क्या करता है, ब्रेन क्या करेगा, ब्रेन का काम होता है सूचना प्राप्त करके सूचना का विश्लेषण, मतलब एनालिसिस, और आदेश देना और उसको सेव करना, मतलब उसको संग्रह करना उस सूचना का। जैसे आपको बातें बहुत दिन तक याद रहती क्योंकि ब्रेन हमारा उसका संग्रह करता है। दोस्तों अब देखिए क्या हुआ, सूचनाएं पहले कहां से प्राप्त हुई? दुश्मन देश से। किसने प्राप्त किया? सूचना प्राप्त करने वाले सैनिक ने। इस सैनिक ने कहा महामंत्री से, और महामंत्री ने कहा महाराज से। महाराज ने क्या किया, उस पर चिंतन किया और फिर आदेश दिया। दोस्तों आदेश फिर किसको दिया? आदेश दिया फिर से महामंत्री को, क्योंकि भाई सीधे तो कहेगा नहीं उससे, सैनिक से। कहा महामंत्री से। और दोस्तों महामंत्री ने फिर किससे कहा? महामंत्री ने दोस्तों यहां पर कहा किससे? मोटार न्यूरॉन से, मतलब चालक तंत्रिका से। चालक तंत्रिका से कहा, मोटार न्यूरॉन से कहा। दोस्तों किससे कहा? मोटार न्यूरॉन से कहा। और मोटार न्यूरॉन ने क्या किया, इन्होंने कहा किससे पता है? इन्होंने कहा पेशियों से दोस्तों, इन्होंने कहा मसल से, इन्होंने कहा मांसपेशियों से, पेशियों से कहा क्या भाई क्या होगा, तो मसल से कहा। और दोस्तों मसल्स ने क्या किया, मसल्स ने यहां किया क्या, अनुक्रिया, मतलब रिस्पॉन्स दिया। और रिस्पॉन्स मिलते ही, रिस्पॉन्स मिलते ही आपने अपना हाथ जल्दी से दोस्तों क्या किया, हटा लिया कि भाई हम जल रहे हैं। तो यह जो है इस प्रकार की प्रक्रिया होती है दोस्तों, ऐसे चलती रहती है। इस प्रकार से न्यूरॉन काम करते रहते हैं। जैसे आप जलते हैं तुरंत अपना हाथ हटाते हैं। दोस्तों ये प्रक्रियाएं देखिए ऐसे होती रहती है, लेकिन नहीं, आपको बहुत कम समय लगता है। जैसे जले तुरंत अपना हाथ हटा लिए। अब होने को इतनी प्रक्रियाएं होती हैं, लेकिन समय बहुत माइन्यूट सेकंड लगता है दोस्तों। क्यों? क्योंकि जो इनकी गति होती है तंत्रिकाओं की दोस्तों कितनी होती है, लगभग लगभग 240 से 260 मीटर पर सेकंड। दोस्तों क्या होती है, कहेंगे सूचना प्रसारण की गति होती है, सूचना प्रसारण की गति।
की गति। जरा सोचिए आप लोग, प्रोसेस लंबा कितना है पर समय कितना लगता है? बहुत कम समय लगता है, सेकंड से भी कम समय लगता है। तो दोस्तों ये रहा पहला भाग जिसमें हमने समझा हुआ है न्यूरॉन के बारे में। आगे मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि तंत्रिका तंत्र कितने प्रकार का होता है, या हमारा ब्रेन, हमारा ब्रेन क्या है, ब्रेन के कितने भाग होते हैं, ब्रेन के किस भाग से हम चीज़ों को याद रखते हैं, किस भाग से देखते हैं, किस भाग में गुस्सा, पसीना, ये सब हम लोग सेव करते हैं, इसको हम समझते हैं चीज़ों को। दोस्तों किस प्रकार से आ, हमारी बॉडी जो है बैलेंस रहती है, किस भाग के कारण, किस भाग में सपने हो, सपने आते हैं। तो तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो ब्रेन के बारे में समझनी हमें कि हमारी बॉडी में बहुत सारी अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं, इनवॉलंटरी एक्शन होते हैं, इनको कौन कंट्रोल करता है। तो बहुत सारे पॉइंट है, इस पर हम डिस्कस करेंगे अपने आगे आने वाले पार्ट में। तो दोस्तों आज इतना ही, सभी को धन्यवाद, जय हिंद।
Hello everyone, good morning. मैं आनंद मिश्रा आप लोगों को अपने इस prestigious, reputed and most successful online, online learning platform target with alok पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सबको तो पता ही है कि एक अवसर आपके सामने आने वाला है और उसी अवसर के संदर्भ में हमारी ये संस्थान संकल्पबद्ध होकर के आप लोगों के मार्गदर्शन के लिए हमारा ये कार्यक्रम संचालित करने का निर्णय लिया है, ठीक है, हमारे संस्थान ने, ठीक है। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि मैं आपको आपके BEO एग्जाम के लिए, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, ये जो परीक्षा होने वाली है उसके संदर्भ में मैं आपको भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित पोर्शन बताऊंगा। चलिए, अब आज जो है एक सामान्य सी चर्चा के संदर्भ में हम आपसे बात करें अगर बजट की, ये एक ऐसा टॉपिक है कि इससे परीक्षा में आपके प्रश्न पूछे जाने की संभावना हमेशा बनी रहती है। बहुत व्यापक है, आपकी अर्थव्यवस्था को बहुत व्यापक स्तर पे और बहुत गहन स्तर पे ये बजट जो सरकार द्वारा प्रस्तुत किया जाता है प्रतिवर्ष संसद में, वो प्रभावित करती है हमारी पूरी अर्थव्यवस्था को, अर्थव्यवस्था के हर घटक को, हर क्षेत्र को, हर एजेंट को, ठीक है। तो ये बजट जो है दिखने में तीन शब्द का है, बजट ना, लेकिन इसका क्षेत्र बहुत व्यापक है, इसका प्रभाव बहुत व्यापक है, इसका परिणाम बहुत व्यापक है, इसकी उपयोगिता बहुत व्यापक है और इसलिए और सिर्फ इसीलिए परीक्षा में यहां से प्रश्न पूछे जाने की संभावना भी बहुत ज्यादा रहती है।
अब बजट पढ़ने से पहले अगर हम आपसे कहें कि बजट जो है एक, देखिए जब चीजों को हम पढ़ते हैं ना तो जब एक पृष्ठभूमि हमारे साथ रहती है तो उसको समझने में आसानी रहती है, ठीक है। जैसे हम आपको कहीं एयर ड्रॉप कर दें और आपसे कहें बस केवल सीधे देखिएगा, और सीधे बिल्कुल निर्जन है, कोई पेड़ पौधा नहीं है, कोई चीज नहीं है, कोई घर नहीं है, जबकि उसके पीछे हरियाली हरियाली है, तमाम मकान बने हुए हैं, बड़ा घना मोहल्ला जो है बसा हुआ है। तो जब आप सीधे देखेंगे एकदम तो आप कहेंगे कि अरे हमको कहाँ ये छोड़ दिया गया है निर्जन स्थान में, ठीक है। तो आपको अपने परिवेश को चारों तरफ से पृष्ठभूमि के रूप में समझना जरूरी होता है ताकि आप उसको बेहतर, उसके बारे में अपनी समझ बना सकें। तो अगर हम बजट की बात करते हैं तो बजट जो है इसको समझने के लिए एक सामान्य सी पृष्ठभूमि की चर्चा हम आपसे करना पसंद करेंगे यहाँ पे कि बजट हिस्सा किस चीज का है। देखिए हम लोग एक पोर्शन है अर्थव्यवस्था का लोक वित्त, पब्लिक फाइनेंस। देखिए लोक वित्त जो है वो जैसा कि आप देख रहे हैं दो शब्दों से मिलकर के बना है। कितने शब्दों से मिलकर बना है? लोक और वित्त। ध्यान से देखिएगा, लोक और वित्त। वित्त का मतलब है धन को प्राप्त करना, धन को सुरक्षित रखना, धन को व्यय करना, उचित तरीके से, समुचित तरीके से व्यय करना ताकि उसकी उपयोगिता हमको अधिकतम प्राप्त हो। अब इस जब हम लोक की बात करते हैं, अर्थव्यवस्था कठिन इसलिए हो जाती है क्योंकि इसमें जो शब्द हैं उसके अर्थ का वास्तविक अर्थ हम नहीं, अभिप्राय नहीं समझते हैं, और सिर्फ यही कारण है अर्थव्यवस्था के कठिन होने का। जो सामान्य परसेप्शन, जनरल परसेप्शन हमने आपसे बताया कि एस्पिरेंट्स में ये जनरल परसेप्शन पाया जाता है कि थोड़ा सा ये अन्य भी सेक्शंस जो जीएस में हैं उसकी तुलना में ये थोड़ा सा टेक्निकल है। तो इसमें सबसे बड़ी कमी ये होती है कि हम उसके अर्थ को नहीं समझते हैं। किताब पढ़ लेते हैं, किताब में लोक वित्त लिखा हुआ है तो लोक से आशय क्या है, वित्त से आशय क्या है, इसको मिला के इसका क्या संदर्भ है, क्या उपयोगिता है, क्या पृष्ठभूमि है, इसके बारे में हमें कोई जानकारी होती नहीं है। तो इस वजह से ये क्या हो गया, जब लोक वित्त शब्द के वास्तविक अभिप्राय को हम नहीं समझ पा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि उसके संबंध में हम पढ़ेंगे तो हमारा कॉन्सेप्ट या हमारी समझ शक्ति उतनी बेहतर नहीं होगी जितनी हमें हम अपेक्षा की जाती है कि लोक सेवा आयोग में सम्मिलित होने वाले बीईओ जैसे एग्जाम में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों से आयोग अपेक्षा करता है। ठीक है। अच्छा, लोक का जब हम लोक शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो लोक से अभिप्राय होता है लोक सत्ता या राज्य सत्ता।
क्लियर है? देखिए, ये वित्त किससे संबंधित हो गया? राज्य से, या लोक का मतलब यहाँ पे क्या हो गया बेसिकली? राज्य। ठीक है? तो लोक वित्त जो है वो राज्य से, जब हम लोक शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो लोक शब्द का अभिप्राय सीधे सीधे होता है सामान्य अर्थों में सरकार या राज्य। ठीक है? तो लोक वित्त की जब हम बात करेंगे तो लोक वित्त जो है वो संबंधित होगा सरकार की वित्तीय प्रणाली से। किससे? वित्तीय प्रणाली से, फाइनेंशियल सिस्टम से। ठीक है? अब जब वित्तीय प्रणाली की हम बात करते हैं, लोक वित्त किससे संबंधित है? सरकार की विषय वस्तु है, सरकार के क्षेत्र के अंतर्गत लोक वित्त का हम अध्ययन करते हैं। सरकार जो भी आर्थिक गतिविधि करेगी उसकी, उसका अध्ययन लोक वित्त के अंतर्गत किया जाएगा। लोक वित्त में वर्तमान समय में इसकी जो विषय वस्तु है वो मुख्य रूप से इन बिंदुओं के अंतर्गत लोक राजस्व समाहित किया गया है। लोक वित्त के अंतर्गत जिन घटकों का हम अध्ययन करते हैं वर्तमान समय में, उनमें, उन घटकों में मुख्य रूप से जो सम्मिलित हैं उसको हम लोग अभी यहाँ पे देख रहे हैं। लोक राजस्व, लोक मतलब होता है जैसा हमने आपसे कहा कि सरकार या राज्य, ठीक है, और राजस्व मतलब होता है आय। कुछ विशेष शब्दावली होती है, किसी भी विषय को जब आप पढ़ते हैं तो उस विषय से संबंधित कुछ विशेष शब्दावली होती है, और उस शब्दावली को अगर हम नहीं समझते हैं तो उस विषय को हम अच्छी तरीके से या प्रॉपर वे में समझ हमारी अच्छी या प्रॉपर नहीं बन पाएगी। क्लियर है ये? तो पहला क्या हो गया? लोक वित्त का जो पहला घटक है वो क्या है? लोक राजस्व। अर्थात सरकार को जिस माध्यम से जैसे जितना आय प्राप्त होती है उसको हम लोक राजस्व के अंतर्गत शामिल करेंगे। ठीक है। दूसरा आपका हो गया लोक व्यय, पब्लिक एक्सपेंडिचर। ठीक है, सामान्य शब्दों में समझने की कोशिश करिए, इसको क्लिष्ट मत बनाइए, इसको कठिन मत बनाइए, देखिए कितना आनंद आएगा। जब आप इसको पढ़ेंगे समझ में आने लगेगा तो यकीन जानिए इससे ज्यादा इंटरेस्टिंग आपको और कोई दिखेगा भी नहीं। हिस्ट्री पढ़ते हैं, रटते हैं, रटते हैं, फिर गुम हो जाता है, भूल जाता है। भूगोल पढ़ते हैं, भूगोल में भी कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो रटनी होती हैं मोस्टली, रटनी तो इसमें भी है लेकिन उसका एक सीक्वेंस है। लेकिन ये जो है अगर एक बार हमारी समझ बन जाती है ना, तो एक बार समझ बनने के बाद यकीन जानिए इसको बार-बार नहीं पढ़ना पड़ता। ठीक है, इसमें दो पोर्शन है, एक कॉन्सेप्ट बेस्ड पोर्शन है जिसको समझना बहुत जरूरी है भारतीय अर्थव्यवस्था को समझने के लिए। दूसरा जो पोर्शन है वो आंकड़ों से, तथ्यों से, विश्लेषणों से संबंधित है, जो कि डे बाय डे कुछ ना कुछ आंकड़े, तथ्य और विश्लेषण जुड़ते रहते हैं, तो वो अपडेशन बहुत जरूरी होता है। इसमें हमें ये ध्यान रखना है। दो पोर्शन हो गया, एक कॉन्सेप्ट बेस्ड जो कि लोक वित्त क्या है, ये आज से जाने कितने वर्षों पहले इसको डिफाइन किया गया है और आज भी उसी परिभाषा या उसी स्वरूप में हमारे सामने आता है। तो इसमें परिवर्तन नहीं होता है। लोक वित्त से संबंधित जो कंटेंट है, उससे संबंधित जो आंकड़े होंगे, कर राजस्व से वर्तमान समय में भारत को कितने रा, राजस्व की प्राप्ति हुई, ठीक है। वर्तमान समय में विभिन्न करों से जो राजस्व की प्राप्ति होती है, राजस्व जैसा हमने आपसे कहा कि सरकार को प्राप्त, सरकार को जो आय प्राप्त होती है, तो सरकार के आय के लिए हम आय की जगह पे राजस्व शब्द का सामान्यतः इस्तेमाल करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में, ठीक है। तो भारत को या भारत सरकार को, या सामान्य शब्दों में कहें कि सरकार को विभिन्न करों के माध्यम से जो प्राप्ति होती है या जो राजस्व प्राप्त होता है, उसमें कौन सा कर राजस्व प्राप्ति की मात्रा के दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा अंशदान या योगदान करती है, परिवर्तन होता रहता है, ठीक है। जैसी आर्थिक गतिविधि होगी उस हिसाब से परिवर्तन होता रहता है। चलिए, तो दूसरा इसका घटक क्या हो गया लोक वित्त का, ये आपका है लोक वित्त। दूसरा घटक हो गया आपका लोक व्यय। तीसरा हो गया लोक ऋण। अब लोक से आशय क्या है, अब आप कंफ्यूज नहीं होंगे। जहाँ लोक आएगा पब्लिक फाइनेंस में या इंडियन इकोनॉमी में, बजट के संदर्भ में, आप समझ जाइएगा कि ये राज्य से संबंधित है सीधे सीधे। लोक ऋण जो आर्थिक गतिविधियाँ सरकार संचालित करती है, संपादित करती है, पूरी करती है या क्रियान्वित करती है, उसमें ये सब चीजें सामान्य सी चीजें हैं। अगर सरकार के पास आय नहीं होगा, राजस्व नहीं होगा, तो फिर सरकार को पूछेगा कौन, सरकार की उपयोगिता क्या रहेगी अर्थव्यवस्था में। सरकार अगर व्यय नहीं करेगी तो सरकारी कर्मचारी बनना क्या आप पसंद करेंगे? अगर आपसे कह दिया जाए कि बीईओ बन जाइए, खूब मेहनत करिए, मेहनत करेंगे तो निश्चित बन जाएँगे, इसमें भी कोई शंका नहीं है, और आप खूब मेहनत करते हैं, ठीक है, और आप खंड शिक्षा अधिकारी बन गए, सरकार कहती है कि हम वेतन नहीं देंगे, तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे आप? कोई प्रेरणा, कोई प्रोत्साहन आपका, आपके पास रहेगा वो मेहनत करके, उतना जी तोड़ मेहनत करके और उस परीक्षा को पास करने के बाद बीईओ बनने का नहीं रहेगा। तो सरकार क्या करती है, व्यय भी करती है, अर्थव्यवस्था में विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार से व्यय करती है, और आय और व्यय के अंतर अगर होता है, आय ज्यादा, आय कम प्राप्त होती है अगर, या राजस्व कम प्राप्त होता है और सरकार को व्यय अपेक्षा के लिए ज्यादा करना होता है, राजस्व की तुलना में जब सरकार व्यय ज्यादा करेगी तो सरकार का घाटा होगा, उस घाटे को पूरा करने के लिए सरकार को ऋण भी लेना होगा, ठीक है। तीसरा है राजकोषीय नीति। चौथा घटक है राजकोषीय नीति और राजकोषीय प्रशासन।
यकीन जानिए, पूरा विश्वास दिलाता हूँ मैं आपको, मेरी ज़िम्मेदारी है और ये मेरा वर्ड है, keep my word with your very safest place. बिल्कुल सुरक्षित जगह पे हमारे इन शब्दों को आप रख लीजिए, मेरे साथ रहिएगा। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि इस जीएस के इस पोर्शन को बिल्कुल आसान बना दूँगा, ये मेरा आपसे वादा है। पांचवा जो घटक है लोक वित्त का, ठीक है, वो है, ये जो है मुख्य घटक है हमारे लोक वित्त के अंतर्गत, जिनको हम अध्ययन, जिनका अध्ययन हम करते हैं, ठीक है। इसमें हम आपसे कहें कि जो बजट है, ये लोक वित्त क्या है? सरकार की समस्त आर्थिक गतिविधियों का परिणाम, लोक वित्त के परिणाम और उसकी उपयोगिता, उसका संदर्भ, सारी चीजों का अध्ययन हम क्या करते हैं, लोक वित्त के अंतर्गत करते हैं। लोक वित्त के अंतर्गत इन घटकों का हम अध्ययन करते हैं और इन घटकों में जो वित्तीय प्रशासन है उसका हम सर्वप्रमुख तौर पे अध्ययन करते हैं। क्यों? क्योंकि जो वित्तीय प्रशासन है, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, इस वित्तीय प्रशासन को अगर हम देखेंगे तो कहेंगे कि ये वित्तीय प्रशासन जो है, ये घटक सरकार के या राज्य के वित्तीय प्रबंधन से संबंधित है। किससे संबंधित है? वित्तीय प्रबंधन से संबंधित है। पैसा कितना है या राजस्व कितना है, कितना खर्च करना है, कितना बचाना है, कितना खर्च करना है तो किन किन मदों पर खर्च करना है, कब खर्च करना है, ठीक है। तो ये वित्त का जो प्रबंध होता है वो वित्तीय प्रशासन के अंतर्गत इसको हम, इसका अध्ययन करते हैं या इसको हम शामिल करते हैं, ठीक है। अब ये जो वित्तीय प्रबंधन है उसके अंतर्गत हम देखते हैं पर्याप्त मात्रा में करारोपण या टैक्सेशन, और करारोपण से धन एकत्र करना, ठीक है, जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे तो सरकार को जितना राजस्व, जितने राजस्व की प्राप्ति होती है, कुल राजस्व में अबव 80 परसेंट जो योगदान है वो टैक्सेशन का है या कर का है। ठीक है, कर का आरोपण मतलब कर लगाना सरकार द्वारा, उसको कहेंगे करारोपण, टैक्सेशन। तो करारोपण, पर्याप्त मात्रा में करारोपण करना, करारोपण से धन एकत्र एकत्र करना, पर्याप्त मात्रा में एकत्रित धन को समुचित रूप से सुरक्षित रखना और उस धन का विभिन्न इकाइयों के मध्य बेहतर आवंटन करना या समुचित आवंटन करना। इस, इन सब चीजों का अध्ययन हम क्या करते हैं? वित्तीय प्रशासन के अंतर्गत करते हैं। और वित्तीय प्रशासन का सबसे प्रमुख उपकरण वो है बजट। अब आपको एक सामान्य सी पृष्ठभूमि थोड़ी बहुत, अभी हम लोग बहुत डीप में नहीं जा रहे हैं और डीप में जाने की बहुत जरूरत भी नहीं है। तो वित्तीय प्रशासन का सबसे प्रमुख उपकरण क्या है? सबसे प्रमुख उपकरण बजट है। सबसे प्रमुख उपकरण वित्तीय प्रशासन का क्या है? वित्तीय प्रशासन का सबसे प्रमुख उपकरण बजट है। ठीक है, अब बजट की जरूरत क्यों पड़ती है या क्यों पड़ी, इसकी उपयोगिता क्या है? तो इसमें अगर हम आपसे कहें कि जो राष्ट्र की संकल्पना है, देश कहिए या राष्ट्र कहिए, वो एक ऐसी संकल्पना है जिसके चार घटक हैं और चार घटकों के शामिल होने से ही राष्ट्र की संकल्पना का निर्माण होता है। और राष्ट्र निर्माण या राष्ट्र के अस्तित्व के लिए वो चार घटक क्या हैं? पहला है निश्चित भूभाग। ध्यान से देखिएगा ना, निश्चित भूभाग या निश्चित भूक्षेत्र। भारत का क्षेत्रफल आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है कि भारत का क्षेत्रफल कितना है एग्जैक्ट, बत्तीस लाख सत्तासी हजार समथिंग वर्ग किलोमीटर, जो अभी हमको याद नहीं आ रहा। तो राष्ट्र के लिए या राष्ट्र के कॉन्सेप्ट के लिए, राष्ट्र के अस्तित्व के लिए चार घटकों का होना, शामिल होना जरूरी होता है और इन चार घटकों से ही मिलकर के राष्ट्र का निर्माण होता है। ठीक है, पहला क्या हो गया? एक निश्चित भूभाग या निश्चित भू क्षेत्र। दूसरा हो गया इस भूभाग के अंतर्गत या भू क्षेत्र में रहने वाले नागरिक, अधिवासित या रहने वाले नागरिक।
नागरिक या जनता नहीं रहेगी, भू क्षेत्र रहेगा, निर्जन पड़ा हुआ है अंटार्कटिका और आर्कटिका के तरह से, कोई मतलब नहीं है। नमस्कार। ठीक है। तीसरा घटक जो है राष्ट्र के संदर्भ में वो है सरकार। देखिए बजट क्या है, इसको सामान्य शब्दों से, शब्दों में बहुत कम समय में हम लोगों ने समझने का प्रयास किया संक्षेप में। अब बजट की आवश्यकता क्यों है, उपयोगिता या उपादेयता क्यों है, उसका महत्व क्या है, उसकी आवश्यकता क्या है, अब इस पृष्ठभूमि को हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। तो तीसरा जो घटक हो गया राष्ट्र का वो है सरकार, और चौथा जो घटक होता है उसको कहते हैं संप्रभुता, सॉवरेंटी। ठीक है, इन चार घटकों से मिलकर के ही राष्ट्र का निर्माण होता है। अब इसमें एक घटक राष्ट्र निर्माण के चार घटकों में से एक घटक है सरकार। और जब हम सरकार की बात करते हैं तो ये राष्ट्र के अभिभावक के रूप में हमारे सामने आता है, आती है। कौन? सरकार। हम अपने घर में रहते हैं तो देखते हैं ना, एक अभिभावक या एक गार्जियन होता है, वो सारी चीजों पे नजर बनाए रखता है, जो अगर गलत रास्ते पे जा रहा है उसको समझाता है, चीजों को व्यवस्थित करता है और घर को सही स्थिति में बनाए रखने की जिम्मेदारी उसके ऊपर होती है। ठीक है, तो इस राष्ट्र जो कि इन चार घटकों से मिलकर के बनता है, उसमें जो सरकार नामक जो घटक है वो एक अपरिहार्य घटक है। ठीक है, राष्ट्र को सही स्थिति में विकास के पथ पर अग्रसर करने के लिए, ठीक है, और उसको व्यवस्थित करने के लिए, मैनेज करने के लिए, जो कमी हो रही है उस कमी को दूर करने के लिए, कमी नहीं है तो उसको और व्यवस्थित करके और बेहतर स्थिति में पहुंचाने के लिए, इन सब चीजों की जिम्मेदारी किसकी होती है? सरकार की होती है। तो हम कह सकते हैं कि सरकार क्या है? सरकार राष्ट्र के अभिभावक के रूप में हमारे सामने आती है। अब ये जो सरकार है, वर्तमान समय में या आधुनिक समय में, आधुनिक समय में दो चीजें या दो कॉन्सेप्ट इस सरकार के संबंध में या शासन प्रणाली के संदर्भ में कहिए जो कि सरकार से ही संबंधित है, उसके संबंध में दो चीजें जो हैं बहुत लोकप्रिय हैं और अधिकाधिक रूप में संसार में या विश्व में कहिए अधिकतम देशों द्वारा अपनाई जा रही है क्रमशः। वो क्या है? लोकतंत्र, और दूसरा क्या है? कल्याणकारी सरकार।
वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट, और दूसरा क्या है? लोकतंत्र या डेमोक्रेसी, ठीक है। तो सरकार जो है वो उसका आधुनिक स्वरूप जो है, आधुनिक जगत में दो चीजों पे ज्यादा बल है। पहला क्या है? लोकतंत्र। जो देश लोकतांत्रिक प्रणाली वाला देश नहीं है उसको शासन पद्धति की दृष्टि से हम अपेक्षाकृत पिछड़ा हुआ समझते हैं। अगर लोकतांत्रिक प्रणाली वाला देश है, अपने नागरिकों का, अपनी जनता का के बेहतरी के बारे में वो सोचता नहीं है, विचार नहीं करता है, उसको पे ऊपर कोई कार्यक्रम नहीं लाता है, कोई गतिविधि संचालित नहीं करता है, तो वो भी जो है एक तरह से पिछड़ी हुई स्थिति में माना जाता है, ठीक है। तो वर्तमान समय में ये दो, दो कॉन्सेप्ट हैं, ये बहुत ज्यादा महत्व प्राप्त करते जा रहे हैं। और जब सरकार नामक संस्था का गठन हुआ था तो प्रारंभ में सरकार नामक संस्था अस्तित्व में आई थी तो उसका बहुत सीमित काम था, उसका दायरा बहुत सीमित था। अर्थात ये ऐसा अभिभावक था जिसको एक या दो काम करने की जिम्मेदारी दी गई थी, ठीक है, अपने राज्य के संदर्भ में। लेकिन वर्तमान में या उसके बाद जैसे जैसे विकास होता गया, धारणाएं बदलती गई, आवश्यकताएं बदलती गई, परिस्थितियां बदलती गई, और उसके स्वरूप, उन बदलते हुए परिस्थितियों, परिवेश और धारणाओं के संदर्भ में सरकार का कॉन्सेप्ट भी बदलता गया। और आज वर्तमान स्थिति में हम ये देख रहे हैं कि जो सर्व प्रचलित, सबसे ज्यादा प्रमुखता पाने, सबसे ज्यादा प्रमुखता पाने वाली जो चीजें हैं वो क्या है सरकार के संदर्भ में? लोकतंत्र, लोकतंत्रात्मक शासन प्रणाली, और सरकार का जो स्वरूप है वो कल्याणकारी स्वरूप वाली सरकार, ठीक है, ईदी अमीन की तरह से नहीं, ठीक है। ईदी अमीन क्या करता था? बहुत बेइंतहा जुल्म करता था अपने नागरिकों के ऊपर। तमाम ऐसे तानाशाह रह चुके हैं जो कि अपने नागरिकों के ऊपर बेइंतहा जुल्म करते हैं। तो आज तक हम लोग नाम याद करते हैं किसका? द्वितीय विश्व युद्ध के जो सबसे बड़े खलनायक सिद्ध कर दिए गए हैं जर्मनी के। <laughs> ठीक है, तो ये चीज जो है सरकार के संदर्भ में हम देखते हैं। अब ये जो पृष्ठभूमि है सरकार के संदर्भ में, इस पृष्ठभूमि के कारण लोकतंत्रात्मक शासन पद्धति और लोकतंत्रात्मक शासन पद्धति संचालित करने वाली जो सरकार है उसका कल्याणकारी स्वरूप, इन दो अपेक्षाओं के कारण समय के साथ और वर्तमान तक, समय के साथ विकास करते करते वर्तमान तक पहुंचते पहुंचते सरकार के व्यय में बहुत ज्यादा वृद्धि हुई है। क्यों ज्यादा वृद्धि हुई है? क्योंकि कल्याणकारी स्वरूप की सरकार होने के कारण जन सामान्य के जीवन को उन्नत करने के लिए, बेहतर करने के लिए, विकसित करने के लिए प्राथमिक ज़िम्मेदारी सरकारों की समझी जाती है और सरकार अपने जन सामान्य के जीवन को उन्नत या बेहतर करने के क्रम में शिक्षा, स्वास्थ्य, सामाजिक सुरक्षा, कृषि, उद्योग, परिवहन, यातायात, आधारभूत संरचना का विकास, इन सब की ज़िम्मेदारी एक तरह से प्राथमिक रूप से किसके ऊपर आ जाती है? सरकार के ऊपर आ जाती है। तो समय के साथ क्या देख रहे हैं आप? इन दो अपेक्षाओं के कारण सरकार की जिम्मेदारियों में वृद्धि होती गई और इन जिम्मेदारियों के निभाने के लिए या इन जिम्मेदारियों के निर्वहन के क्रम में सरकार के व्यय में भी एक्सपेंडिचर ऑफ़ गवर्नमेंट वो भी बढ़ती गई। क्लियर है? सरकार के जो कि इस देश की अभिभावक है एक तरह से हमने आपको जैसे बताया, उस सरकार के व्यय में सरकार द्वारा जो किए जाने वाले व्यय या सरकार द्वारा जो अपेक्षित होता है व्यय किया जाना, उस व्यय की मात्रा में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो गई। क्यों? क्योंकि लोक कल्याणकारी सरकार या जनता के कल्याण के दृष्टिगत संचालित होने की संकल्पना वाली सरकार, उसके ऊपर प्राथमिक ज़िम्मेदारी आती है अपने जनता के जन सामान्य के जीवन को बेहतर करना और जन सामान्य के जीवन को बेहतर करने के लिए तमाम क्षेत्र हैं, तमाम गतिविधियाँ हैं जो संचालित करने की अपेक्षा सरकार से की जाती है। जैसा हमने आपसे कहा, नागरिकों के बेहतर शिक्षा की व्यवस्था करना, नागरिकों के समुचित स्वास्थ्य की, स्वास्थ्य के समुचित देखभाल की व्यवस्था करना, सामाजिक सुरक्षा की व्यवस्था करना, ठीक है, आधारभूत संरचना के विकास की व्यवस्था करना, कृषि के वृद्धि या विकास को सुनिश्चित करना, औद्योगिक विकास की वृद्धि या विकास को सुनिश्चित करना, और ये बहुत स्वाभाविक भी है। सरकार को जैसे हमने आपसे कहा ना कि वो देश की या राष्ट्र की अभिभावक के तौर पे हमारे सामने आती है। अब अगर हम आपसे कहें कि हमारे घर में एक नवजात शिशु है, चार महीने पहले पैदा हुआ, पाँच महीने पहले पैदा हुआ, तो जब वो नवजात शिशु अपने बारे में नहीं सोच सकता है, नहीं समझ सकता है, तो ज़ाहिर सी बात है उसके संबंध संबंध संदर्भ में, उसके संबंध में जितनी आवश्यकताओं की अपेक्षा होगी वो पूरा करने की अपेक्षा किसी जाती है? उस बच्चे के अभिभावक से अपेक्षा की जाती है। बच्चा घुटनों के बल चलना शुरू करता है, बड़ा अच्छा भी लगता है जब घुटनों के बल चलना शुरू करता है तो उसको जो है बिल्कुल नज़र बनाए रखनी पड़ती है कि कहीं गिर ना जाए, कहीं पड़ ना जाए, कहीं ढह ना जाए, कहीं कुछ कर ना ले, ठीक है, कुछ सामान ना गिरा दे अपने ऊपर। और जब वो थोड़ा सा और बड़ा होता है, चलने लगता है, तो उसको उंगली पकड़ के हम चलाना सिखाते हैं, सिखाते हैं ना। जब वो उंगली पकड़ के चलना, उसके बावजूद जब वो उसके आगे बढ़ जाता है, जब वो स्कूल जाने लगता है तो उसकी अपनी एक सर्किल गैदरिंग होने लगती है, लेकिन फिर भी हम नज़र बनाए रखते हैं। उसको हम फ्री कब करते हैं? जब वो वयस्क हो जाता है, उसकी मैच्योरिटी इस लेवल पे पहुँच जाती है कि उसका विवेक सही और गलत का निर्णय या निर्धारण कर सके, उस समय अभिभावक अपनी छत्र छाया को, अपने विजिलेंस को, अपने अभिभावकत्व को किनारे कर लेता है और उसको छोड़ देता है कि दाल रोटी का भाव अब आप पता करिए।
ठीक है? और यकीन जानिए, जब दाल रोटी का भाव जितना जल्दी जो समझ जाता है जीवन में, उतना ही वो ज़्यादा विकास करता है, आगे बढ़ता है। इसीलिए आपसे अपेक्षा या आपसे आग्रह एक तरह से हमारा ये है कि प्रतियोगिता के इस कॉम्पिटिटिव एज में, प्रतियोगिता के इस जमाने में, जहाँ एक एक नंबर की लड़ाई है, अपने आप को कतई कभी भी समय के किसी भी बिंदु पर ढीला मत छोड़िए, लापरवाह मत होइए। लक्ष्य के प्रति सचेत होके, सतर्क होके और लगातार अनवरत प्रयास करते रहिए। क्योंकि यकीन जानिए, बिना बेहतर प्रयास किए, बिना कठिन प्रयास किए, अगर सरकारी नौकरी मिल जाए, सरकारी नौकरी मिलेगी तो आपको वेतन मिलेगा तो सरकार वेतन के रूप में आपके ऊपर व्यय करेगी तो सरकार का व्यय बढ़ाएँगे ना। तो वैसी स्थिति में बिना मेहनत किए, बिना संघर्ष किए, बिना सतर्क और जागरूक हुए, और इन सब चीजों के लिए अनुशासन की जरूरत होती है, बिना इस अपेक्षा को पूरा किए हुए, यकीन जानिए वो चीज संभव नहीं होगी जिसका प्रयास हम लोग कर रहे हैं। ठीक है, तो व्यय क्या हो गया, समय के साथ बढ़ता गया। अब इस व्यय को, व्यय जैसे जैसे बढ़ता गया, वर्तमान समय में सरकार से तमाम अपेक्षाएँ की जाती हैं, तमाम तरह के ऐसे कार्य हैं जिनके जिनके पूरा करने की ज़िम्मेदारी या अपेक्षा सरकार से की जाती है, और इस क्रम में व्यय बढ़ता गया। और इस व्यय के साथ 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 ही साथ इस व्यय को पूरा करने के दृष्टिकोण से सरकार ने आय के विभिन्न स्रोतों की खोज की, जो पहले से थे उसमें वृद्धि या विकास करके उसको और बढ़ाया, और समय के साथ साथ इस व्यय बढ़ने के साथ साथ सरकार का आय भी साथ साथ बढ़ता गया। ठीक है, तो व्यय बढ़ा और आय बढ़ा। ज़ाहिर सी बात है जब व्यय बढ़ेगा तो आय बढ़ेगी बढ़ेगी, क्योंकि अगर व्यय बढ़ेगा आय नहीं बढ़ेगी तो सरकार जो है अपनी ज़िम्मेदारी को उतना बेहतर तरीके से नहीं निभा पाएगी जितना उससे अपेक्षित है। तो ये जो जैसे हमने इसके पहले आपसे कहा कि जैसे सरकार द्वारा पर्याप्त मात्रा में करारोपण, ये आय प्राप्त करने का, जैसा हमने आपसे कहा, या सरकार के राजस्व का, लोक राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत है पर्याप्त करारोपण। इस पर्याप्त करारोपण से पर्याप्त धन की प्राप्ति, इस प्राप्त किए धन का उचित लेखा जोखा और इस प्राप्त किए हुए धन का समुचित सुरक्षा, और इस धन का जो धन प्राप्त हो रहा है उस सरकार को, उस धन का प्रत्येक इकाई को पर्याप्त व समुचित मात्रा में, पर्याप्त व समुचित मात्रा में वितरण करना, समुचित रूप से वितरण करना। क्लियर है? ये समस्त घटक जो है ये वित्तीय प्रशासन के या वित्त प्रशासन के अंतर्गत आ जाते हैं और इसीलिए वित्त प्रशासन का लोक वित्त में बहुत ज्यादा महत्व है और लोक वित्त के द्वारा अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण से भी बहुत महत्व है। और इस वित्त प्रशासन का सबसे प्रमुख घटक बजट है, तो इसी वजह से सबसे प्रमुख उपकरण या माध्यम, वित्तीय प्रशासन को संचालित करने का सबसे प्रमुख उपकरण या माध्यम क्या है? बजट है। तो इन सब चीजों का बजट ही नियंत्रण, निर्देशन व संचालन करता है, ठीक, के माध्यम से किया जाता है। ठीक है। अब अगर हम आपसे ये कहें कि जैसे शरीर में हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन इंटेक करते हैं, और हमारा जो हृदय है, हार्ट जो है, वो क्या करता है? वो सप्लाई करता है फ्रेश ब्लड की ऑक्सीजन जिसके साथ रहता है, जुड़ा रहता है, उस ब्लड को शरीर के सभी अंगों तक पहुंचाता है। और जो ऑक्सीजन से युक्त ब्लड पहुंचता है तो उस ऑक्सीजन को लेकर के और ऊर्जा प्राप्त करते हैं। एटीपी के रूप में ग्लूकोज जब टूटता है, एटीपी के रूप में ऊर्जा प्राप्त होती है, तो सरकार, शरीर के सभी अंगों तक वो ऑक्सीजन युक्त ब्लड पहुंच के ऑक्सीजन को पहुंचाता है। वो ब्लड क्या करता है? सर्कुलेट करता है पूरी बॉडी में ऑक्सीजन को, और उस ऑक्सीजन की प्राप्ति से शरीर के सभी अंग ऊर्जा प्राप्त करते हैं और उसी प्राप्त ऊर्जा से अपने कार्य को संचालन करते हैं जो उनके लिए आवंटित है या जो उनकी भूमिका है हमारे शरीर में। ठीक है, ठीक इसी तरह से पूरी अर्थव्यवस्था में धन का समुचित संचालन, जिससे कि अर्थव्यवस्था की सभी इकाइयां कार्यक्षम बने, दक्ष व कुशल बने और अपने द्वारा निर्धारित, उनके लिए जो निर्धारित कार्य है उसको बेहतर तरीके से संपादित या पूरा करती रहें, इसके लिए धन क्या है? वो ऑक्सीजन रूपी ब्लड, ब्लड में जो ऑक्सीजन है वही ऑक्सीजन है।
अर्थव्यवस्था की सभी घटकों की सभी इकाइयों के लिए कि वो अपने कार्य को समुचित तरीके से, दक्ष तरीके से, कुशल तरीके से उस कार्य को संपन्न कर सकें, इसके लिए क्या जरूरी है? धन की जरूरत होती है। और इस धन का आवंटन पूरी अर्थव्यवस्था में किसके माध्यम से किया जाता है? इसी बजट के माध्यम से किया जाने का प्रयास किया जाता है। इसलिए बजट का महत्व हमारी अर्थव्यवस्था के संदर्भ में कितना ज़्यादा है, अब ये एक परसेप्शन या एक कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बन गया होगा कि बजट का महत्व हमारी अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण से कितना है। ठीक है, अगर मैं ऐसे ही कहता आपसे एक लाइन में कि बजट हमारी अर्थव्यवस्था के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो है महत्वपूर्ण, बात आई गई खत्म। इसीलिए हमने आपसे कहा कि किसी चीज को समझने के लिए अगर उसकी एक पृष्ठभूमि के साथ समझेंगे, प्लस जो टॉपिक है या कॉन्सेप्ट है उसमें जो शब्द इस्तेमाल किए गए उन शब्द का वास्तविक या सही अभिप्राय या अर्थ क्या है उसको जब हम समझ लेते हैं तो यकीन जानिए ये विषय आपके लिए या ये जीएस का ये पोर्शन आपके लिए बहुत रोचक हो जाता है। आपकी धारणा ही बदल जाएगी कि ये कठिन नहीं है तो बहुत इंटरेस्टिंग है, ये बोझिल नहीं है, ये बहुत मजे वाला विषय है, पढ़ेंगे आनंद आएगा, पढ़ते जाएंगे। क्लियर हो गया? अब ये जो बजट की, बजट किसका अंग है? लोक वित्त का अंग है। लोक वित्त में वित्तीय प्रशासन है, वित्तीय प्रशासन का एक अंग है बजट। और बजट की हमारी अर्थव्यवस्था में उपयोगिता या महत्व क्या है? जैसा हमने आपको बताया, उस ऑक्सीजन युक्त ब्लड, ऑक्सीजन के सर्कुलेशन, ऑक्सीजन का सर्कुलेशन ब्लड के माध्यम से होता है और उस ब्लड को नियंत्रित कौन करता है? हृदय करता है। उसी तरह से धन का सर्कुलेशन सभी इकाइयों तक होता है या धन को पहुंचाने की प्रक्रिया जो होती है सभी इकाइयों तक, जिससे कि वो अपने कार्य को, जो आवंटित कार्य है उनका कार्य करने की जो उनकी आ, उनसे अपेक्षा रखी जाती है, उस कार्य को बेहतर तरीके से, कुशल तरीके से, दक्ष तरीके से कर सकें। और इसके ऊपर नियंत्रण कौन रखता है? इसके ऊपर बजट नियंत्रण रखता है। ठीक है, जब बजट इतना महत्वपूर्ण हमारी अर्थव्यवस्था के लिए, अर्थव्यवस्था के बजट जो है वो अर्थव्यवस्था के सभी घटकों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता ही करता है। और यही वजह है कि जब बजट आना होता है तो घर की घरेलू गृहिणी तक से लेकर के और इंडस्ट्रीज तक, बिजनेस टाइकून तक की नजरें गड़ी होती हैं कि इसमें क्या कुछ नया बदलाव हो रहा है, पुराने में कुछ सुधार हो रहा है, कुछ हटाया जा रहा है, कुछ बढ़ाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि अर्थव्यवस्था को बहुत बृहद स्तर पर और व्यापक तौर पे प्रभावित करने की क्षमता रखती है। अब बजट का जो एक सामान्य उद्देश्य होता है ना, उस बजट के सामान्य उद्देश्य को अगर हम आपसे कहें किन उद्देश्यों की पूर्ति बजट करता है? तो कुछ ऐसे उद्देश्य हैं अर्थव्यवस्था में हमारे जिसको परंपरागत रूप से बजट से पूरा करने की अपेक्षा जनता द्वारा, बौद्धिक वर्ग द्वारा, आर्थिक विश्लेषकों के द्वारा अपेक्षा की जाती है। और वो सामान्य उद्देश्य क्या है बजट का? बजट का सामान्य उद्देश्य है आर्थिक स्थिरता कायम करना। ध्यान से देखिएगा, आर्थिक स्थिरता कायम करना, ठीक है। दूसरा उद्देश्य बजट का क्या होता है? संसाधनों का आवंटन। देखिए समय, अब कहेंगे आप संसाधनों का आवंटन, समय के साथ संसाधनों का आवंटन कैसे होता है? समय के साथ अर्थव्यवस्था में, आर्थिक गतिविधियों में, चूँकि आर्थिक उदारीकरण के युग में हम लोग रह रहे हैं और उन्नीस सौ इक्यानवे में ही नई आर्थिक नीति के द्वारा हमने अर्थव्यवस्था के तमाम परंपरागत नियमों को बदल दिया है और उस नियम को, परंपरागत नियमों को बदलने के बाद यह अपेक्षा की जाती है कि अर्थव्यवस्था में सरकार की जो भूमिका होगी वो क्रमशः सीमित होती जाएगी, कम होती जाएगी और आर्थिक गतिविधियों का निर्बाध जो संचालन है वो निजी क्षेत्र द्वारा किया जाएगा। लेकिन फिर भी आप कह रहे हैं कि बजट का सामान्य उद्देश्य क्या है? संसाधनों का आवंटन। तो जो उपकरण होते हैं ना सरकार के पास बजट के अंतर्गत, जिसको हम लोग आगे देखेंगे बजट की संरचना या ढांचा जब अभी आपको बताएँगे तब हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे संक्षेप में। उसमें जैसे मान लीजिए कि कोई नई, कोई ऐसा बुंदेलखंड टाइप टाइप का क्षेत्र है, पिछड़ा हुआ क्षेत्र है, सरकार चाहती है कि वहाँ पे औद्योगिक विकास किया जाए, निजी क्षेत्र वहाँ पे उद्यम स्थापित करें। अब निजी क्षेत्र वहाँ पे उद्यम क्यों स्थापित करेंगे? वहाँ पे आधारभूत संरचना नहीं है, बिजली की व्यवस्था ठीक नहीं है, बैंकिंग बीमा वगैरह की स्थिति जो है बहुत बेहतर नहीं है, अनुकूल नहीं है उद्योगों के, बाजार का आकार बहुत छोटा है। तो ज़ाहिर सी बात है कि कोई निजी उद्यमी बुंदेलखंड क्षेत्र में, या बुंदेलखंड क्षेत्र की बात नहीं कह रहा है, किसी भी क्षेत्र जो पिछड़ा हुआ है वहाँ पे अपना उद्योग लगाना पसंद नहीं करेगा, क्योंकि कोई भी उद्यमी जो है परोपकार के लिए, नैतिकता के लिए, दूसरों का भला करने के लिए औद्योगिक गतिविधि संचालित नहीं करता है। उसका एक और मात्र एक उद्देश्य ये होता है कि अपना लाभ अधिकतम करना, ठीक है। तो पिछड़े हुए क्षेत्र में तमाम तरह की कठिनाइयों के कारण उसका लाभ अधिकतम नहीं होगा तो वो पिछड़े क्षेत्र में अपनी औद्योगिक एक इकाई की स्थापना ही नहीं करेगा। सरकार क्या करती है? सरकार कहती है कि अमुक क्षेत्र में या पिछड़े हुए क्षेत्र में औद्योगिक इकाई की स्थापना अगर निजी क्षेत्र करता है तो उसमें प्रथम पाँच वर्षों तक उत्पादन शुरू होने से लेकर के पाँच वर्षों तक टैक्स हॉलीडे रहेगा, अर्थात उससे किसी प्रकार का टैक्स नहीं, एक्साइज ड्यूटी नहीं ली जाएगी, ठीक है।
कॉर्पोरेट टैक्स नहीं लिया जाएगा और तमाम तरह के जो टैक्सेस हैं वो नहीं लिया जाएगा, तो थोड़ा सा उसके पास एक इंसेंटिव आता है। प्लस कुछ और कर दिया, आधारभूत संरचना का विकास, सड़कें बनवा दिया वहां पे सरकार ने, बेहतर तरीके, बेहतर या अच्छे स्थिति वाली सड़कें बना दिया। तो इस तरह से क्या करता है सरकार, सरकार करती है बजट के माध्यम से ये व्यवस्था करती है जिससे कि संसाधनों का आवंटन जिस दिशा में वो चाहती है उस दिशा में अर्थव्यवस्था के निजी क्षेत्र करें, ऐसा प्रेरक परिवेश वो सृजित करती है। ठीक है, तीसरा जो है या नेक्स्ट है, सॉरी, आंतरिक और बाह्य स्थिरता। आंतरिक और बाह्य स्थिरता, जब तक स्थिरता नहीं रहेगी, अब चाइना के बॉर्डर पे क्लैश है, जाहिर सी बात है कि हमारे उद्यमी सशंकित रहेंगे। पाकिस्तान बार बार छेड़ रहा है भारत को, उकसा रहा है भारत को, और ये स्थिति है कि कहीं युद्ध न हो जाए, तो युद्ध हो जाएगा तो युद्ध की अपनी अलग मनोवृत्ति होती है, अपनी अलग भावभूमि और दशा होती है। तो हमारे उद्यमी क्या करेंगे, वो जो है उतना प्रोत्साहित नहीं होंगे या उतने मन से उत्पादन की गतिविधि को अगर कहीं नया निवेश करना चाहते हैं तो करने में थोड़ा सा हिचकेंगे, झिझकेंगे। तो आंतरिक स्थिरता और बाह्य स्थिरता, लॉ एंड ऑर्डर जिसको कहते हैं, उसको मेंटेन करना, वो भी बजट का एक सामान्य उद्देश्य होता है। ठीक है, रोजगार को उसके अनुकूलतम स्तर तक पहुंचाना या रोजगार में अनुकूलतम स्तर तक रोजगार के अवसरों में वृद्धि करना, यह भी बजट का उद्देश्य होता है। गरीबी का निवारण करना, यह भी बजट का उद्देश्य होता है, सामान्य उद्देश्य है। आर्थिक असमानता को कम करना, न्यूनतम करना बजट का एक सामान्य उद्देश्य है। ठीक है, और समयानुकूल, सॉरी एक चीज और है, राष्ट्रीय आय में अधिकाधिक वृद्धि करना, ये लक्ष्य होता है, बजट का उद्देश्य होता है, राष्ट्रीय आय में वृद्धि करना। और समयानुकूल और आवश्यकतानुकूल जो तत्कालिक परिवेश परिस्थिति होती है उसके संदर्भ में जो तत्कालिक रूप से कदम उठाने, उठाना आवश्यक होता है, वो भी बजट का एक सामान्य उद्देश्य होता है। जैसे कोविड नाइन्टीन है, जैसा पेंडेमिक आ गया, सारी आर्थिक गतिविधियां ठप हो गई, सरकार चूंकि अभिभावक के गार्जियन के रूप में, जैसा हमने आपसे कहा कि हाँ देश के गार्जियन के रूप में सरकार होती है, उस आर्थिक गतिविधियों के ठप होने की स्थिति में जनता को किस तरह से व्यवस्थित किया जाए, जनता को किस तरह से लाभान्वित किया जाए, संसाधनों को पहुंचाया जाए जिससे उसका कम से कम दुष्प्रभाव जनता के, सामान्य जनता के ऊपर पड़े। ठीक है, युद्ध की स्थिति हो गई, जैसे मान लीजिए सूखा पड़ गया, तो जो समयानुकूल परिवेश होता है, समसामयिक परिवेश होता है और जैसी आवश्यकता होती है वैसा कदम तत्कालिक रूप से सरकार इस बजट के माध्यम से उठाती है और उसको कर्टेल करने की, क्योर करने की कोशिश करती है। तो ये बजट के सामान्य उद्देश्य हो गए। अब बजट का महत्व भी होता है। बजट का महत्व क्या है? बजट से देश की आर्थिक स्थिति का स्पष्ट चित्र हमारे सामने प्रस्तुत होता है। स्पष्ट चित्र प्रस्तुत करता है कौन? बजट। सरकार की आर्थिक नीति को हमारे सामने प्रस्तुत करता है बजट, ठीक है। और बजट के निर्माण से लेकर बजट के क्रियान्वयन तक सरकार की इकाइयाँ जो है नीचे से नीचे स्तर से लेकर ऊपर स्तर तक और ऊपर स्तर से लेकर नीचे स्तर तक एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, तो इससे उनका संतुलन और समायोजन करने में सुविधा होती है, नियंत्रण और निर्देशन करने में सुविधा होती है। दूसरा क्या है, बजट के द्वारा विधायिका जो है वो कार्यपालिका के ऊपर नियंत्रण रखती है। चौथा क्या है, बजट के द्वारा विधायिका वित्तीय नियंत्रण रखती है, अर्थव्यवस्था के ऊपर वित्तीय नियंत्रण रखती है। ये सब चीजें जो है वो बजट के महत्व के बारे में बताते हैं। अब इसमें अगर हम आपसे कहें कि बजट का जो सामान्य ढांचा है वो क्या है, किन किन चीजों से, किन किन घटकों से मिलकर के बजट का निर्माण होता है, उसको अगर हम आपको सामान्य शब्दों में बताएँ तो देखिए बजट जो है, बजट क्या है, ये आपके संविधान में कहीं इसका, इस शब्द का उल्लेख नहीं है, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि अनुच्छेद 112 में इसकी बात की गई है, आर्टिकल 112 में, और इसको वहां पे कहा गया है वार्षिक वित्तीय विवरण, ठीक है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और उसी वार्षिक वित्तीय विवरण को हम बजट कहते हैं। अनुच्छेद 112 के अंतर्गत राष्ट्रपति से अपेक्षा की गई कि प्रतिवर्ष संसद में वार्षिक वित्तीय विवरण रखवाएगा सरकार के द्वारा। अब ये जो है बजट, ये दो भागों में बटा होता है। एक हो गया राजस्व बजट, रेवेन्यू बजट, और दूसरा हो गया आपका, दूसरा भाग जो इसका हो गया वो हो गया पूंजी बजट। ध्यान से समझिएगा, अब राजस्व बजट और पूंजी बजट, इन दो मुख्य भागों में केंद्र सरकार का बजट कहिए, राज्य सरकार का बजट कहिए, सभी सरकारों का बजट इन्हीं दो मुख्य भागों में बटा होता है। अब इनकी क्या महत्ता है, क्या उपयोगिता है, बजट को इन दो भागों में क्यों बांटते हैं, ये अगर समझने के लिए हम आपको एक व्यवहारिक उदाहरण दें। जैसे मान लीजिए कि आपकी क्लास ले करने के, जब हम क्लास लेते हैं, आपको पढ़ाते हैं, तो इस क्लास के कारण मान लीजिए कि हमको एक हजार रुपये महीना मिल रहा है प्रति माह, सपोज करिए। एक व्यक्ति जो कि आय प्राप्त करता है एक हजार रुपये प्रति माह, तो वो अपने उस आय का भी बजट बनाता है, अर्थात किन किन मदों में कितना खर्च करना है, किस तरह से कब खर्च करना है, और उसकी दृष्टि केवल खर्च करने तक ही नहीं रहती है, इस आय का एक हिस्सा बचाने के ऊपर भी रहती है। तो अगर हम व्यक्तिगत तौर पे बात करें, किसी व्यक्ति के बारे में बात करें, तो वो जो आय प्राप्त करता है उस प्राप्त आय को मुख्यतः दो हिस्सों में बांटने की कोशिश करता है। एक होता है व्यय, दूसरा होता है बचत। ध्यान से समझेंगे यहां पे, एक्सपेंडिचर एंड सेविंग। अब ये जो व्यय है, जीवन निर्वाह से संबंधित तमाम तरह की आवश्यकताएं होती हैं। खाना है, पीना है, आना है, जाना है, दवा है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, मनोरंजन है, समाज है, मित्र हैं, दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, तमाम तरह की आवश्यकताएं। अर्थात जीवन को संचालित करने के लिए, जीवन को के निर्वाह के लिए तमाम तरह की आवश्यकताएं हमारे सामने आती हैं, जिनको पूरा करने के क्रम में व्यय करना पड़ता है। उस व्यय को हम क्या कहते हैं? उपभोग व्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? उपभोग व्यय, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। जीवन को संचालित करने के लिए जो व्यक्ति द्वारा व्यय किया जाता है, उस संचालन करने की आवश्यकता के संदर्भ में उन आवश्यकताओं को पूरा करने के क्रम में जब व्यक्ति व्यय करता है तो उसको कहते हैं उपभोग व्यय। उस प्रकार के व्यय को हम क्या कहते हैं? उपभोग व्यय कहते हैं। लेकिन व्यक्ति जो है उसके पूरे शरीर में सर्वोच्च स्थान पे क्या स्थापित किया है? स्थापित करने वाले ने क्या रखा है? दिमाग रखा है। वो अपने दिमाग से, अपने अनुभव से, अपने बुद्धि के द्वारा, विवेक के द्वारा ये जानता है कि जीवन हमारा केवल वर्तमान महीने तक, जैसे जुलाई का महीना चला, जुलाई तक ही सीमित नहीं है, इसके आगे भी हमारा जीवन होगा। और एक समय ऐसा आएगा जब कार्य करने की क्षमता हमारी समाप्त हो जाएगी, तो उस समय हमको आय प्राप्त नहीं होगी। और ठीक उसका उल्टा होगा कि उस समय हमको व्यय करने की अपेक्षा वृद्धावस्था में जब जरी शरीर हमारी जर्जर हो जाएगी, क्षमता हमारी चुक जाएगी, ठीक है, अपने लिए एक मेड भी रखना पड़ सकता है, दवाइयों पे, डॉक्टर पे हमको बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ सकता है। ठीक है, तो जब वो वो रिटायर हो जाएगा, सेवा से निवृत्त हो जाएगा, तो वैसी स्थिति में ऐसा नहीं कि उसकी जो है व्यय की आवश्यकताएँ समाप्त हो जाएँगी, उसका जीवन फिर भी संचालित हो रहा है, उस जीवन को संचालित करने से क्रम में उसको कुछ ना कुछ व्यय करना पड़ेगा, बल्कि अपेक्षाकृत पहले की तुलना में ज्यादा व्यय करना पड़ेगा। तो वो इस आवश्यकता के दृष्टिगत क्या करता है, अपनी वर्तमान समय में कमाई हुई या प्राप्त की हुई आय का एक हिस्सा बचत करता है, ताकि भविष्य में तमाम स्थितियाँ, एक तो रिटायर हो गया, दूसरा क्या हो गया, सामाजिक प्राणी होने की वजह से परिवार होगा, परिवार होगा तो बच्चे होंगे, जैसे बच्चे जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जाएँगे वैसे वैसे व्यय बढ़ता जाएगा। ठीक है, छोटी क्लास में कम पैसा लगेगा, ज़्यादा पैसा लगेगा बाद में, जब और भी ज़्यादा चला प्लस टू के बाद जाएगा तो और प्रोफेशनल कोर्स कराएँगे या जो भी कराएँगे, प्रिपरेशन कराएँगे कंपटीशन की, और ज़्यादा पैसा लगेगा। बिटिया की शादी करनी है, घर बनवाना है। कहने का मतलब ये है कि इन आवश्यकताओं के दृष्टिगत क्या करता है, वो रिटायर हो जाएगा तो उसकी क्षमता चुक जाएगी, उस समय उसको आय प्राप्त नहीं होगी, उसके संबंध में भी उसको अपनी आय का एक हिस्सा रखना है। इन सब आवश्यकताओं के दृष्टिगत क्या करता है, कुछ अनसीन कंडीशंस ऐसी होती हैं, बीमार पड़ गए, आपदा आ गई, कोई दुर्घटना हो गई, हाथ पैर टूट गया, जितना कमाया उतना खाते गए, व्यय करते गए अपने उपभोग पे। किसको अच्छा नहीं लगता है कि अच्छा खाए, अच्छा पहने, अच्छे से रहे, लेकिन उसमें भी समझौता करके या कटौती करके, अपनी उपभोग की आवश्यकताओं में कटौती करके आय का एक हिस्सा वो व्यक्ति क्या करता है, बचत करता है। और इस बचत की तमाम तरह से उपयोगिता है, जैसा हमने आपको बताया। अब ये बचत जो है करते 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 क्या हो गया, उसके पास मान लीजिए कि एक लाख रुपए इकट्ठा हो गया कुछ समय बाद, और इस एक लाख रुपए से उसने एक कमरा बनवा लिया, उस कमरे को किराए पे दे दिया। उस किराए से क्या हो रहा है, उसको प्रति माह आय प्राप्त हो रही है। एक हजार रुपए उसकी आय है, कमरे से किराया तीन सौ रुपए मिलना शुरू हो गया, उसकी आय बढ़ गई ना, एक हजार से बढ़ के तेरह सौ रुपए हो गई। तो ये जो बचत है ये हमारे जीवन में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। ये जो उपभोग व्यय है यह हमारे वर्तमान जीवन की आवश्यकताओं को पूरा करने के संबंध में किया गया व्यय होता है। ये जो हमारी आवश्यकताएँ हैं उसको दृष्टिगत रख के किया गया व्यय होता है, अर्थात हमारी आवश्यकताओं को बताता है। बचत क्या बताता है? बचत भविष्य में हम कितना बेहतर होंगे आज की तुलना में, वो किसके ऊपर निर्भर करता है? वो सेविंग के ऊपर निर्भर करता है। ठीक है, तो अगर एक हजार रुपए हम पा रहे हैं और एक हजार रुपए हम व्यय कर दे रहे हैं, और यहाँ से नीचे उतरे, बाइक से गए, सड़क पार किया, मान लीजिए कोई आके ठोकर मार गया, पैर टूट गया, पैर टूट गया तो हम क्या हो गए, निर्भर हो गए दूसरे के ऊपर। भैया कुछ हमारी सहायता कर दो, पैसा तो है नहीं, जितना कमाया उतना खाया पिया उड़ाया, बचत किया नहीं, बचत किया नहीं तो वैसी कंडीशन हमारे सामने आ गई। तो इन सब आवश्यकताओं के दृष्टिगत हम या व्यक्ति क्या करता है, अपनी आय का एक हिस्सा बचत करता है और इस बचत से उसकी भावी जीवन और बेहतर होने की संभावना रहती है। उसका भावी जीवन, भविष्य में उसका जो जीवन है उस वो वर्तमान की तुलना में और बेहतर होने की संभावना रहती है और यही व्यक्ति के विकास को निर्धारित करता है। ठीक है, अब ये इस उदाहरण के साथ, इस व्यवहारिक उदाहरण के साथ अब आप आइए बजट के संदर्भ में। हम आपसे बात कर रहे थे कि बजट को दो भागों में बांटा गया है, एक को कहते हैं राजस्व बजट और एक को कहते हैं पूंजी बजट। तो ये जो सरकार है ना, सरकार भी एक प्रकार की संस्था है। सरकार की नामक संस्था के संचालन के लिए, उसके अस्तित्व को बनाए रखने के लिए, अस्तित्व को बनाए रखने के लिए और सरकार के संचालन के लिए वर्तमान में जो आवश्यकताएं सरकार के समक्ष होती हैं और उन आवश्यकताओं को पूरा करने के क्रम में सरकार जो व्यय करती है, उन सभी व्यय को हम राजस्व बजट के अंतर्गत रखते हैं। और संपत्तियों के निर्माण के लिए, अर्थव्यवस्था के विकास के संदर्भ में जो व्यय करती है वो पूंजी बजट के अंतर्गत रखते हैं। तो ये सरकार का वर्तमान व्यय है और ये सरकार का ऐसा व्यय है जो सरकार के विकास या सरकार के द्वारा किए गए व्यय के माध्यम से देश के विकास के स्तर को निर्धारित करता है। ठीक है, और इसी वजह से जिस तरह से व्यक्ति अपनी आय को दो हिस्सों में रखता है, अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के क्रम में अपनी आय का एक हिस्सा जिसको उपभोग व्यय कहते हैं, दूसरा हिस्सा अपने जीवन को भविष्य में और बेहतर करने के लिए और सुरक्षित करने के लिए अपने एक हिस्सा रखता है जिसको हम बचत कहते हैं। तो ये इसी तरह से सरकार का ये क्या है, ये बचत वाला हिस्सा है और ये उपभोग व्यय वाला हिस्सा है। अब अगर हम कहें कि एक हजार रुपए हमारी आय है और हम बारह सौ रुपए खर्च करते हैं, और ये एक महीना नहीं है, महीना दर महीना यही स्थिति है, हमारी आदत पड़ गई है, एक हजार रुपए आय प्राप्त कर रहे हैं, बारह सौ रुपए व्यय कर रहे हैं, तो क्या हो रहा है, हम दो सौ रुपए किसी से ऋण ले रहे हैं, उधार ले रहे हैं ना, लेकिन उस उधार को चुकाने के लिए अपनी आय को बढ़ाने का प्रयास हम कर नहीं रहे हैं, क्योंकि जो उपभोग व्यय होता है वो विकास को निर्धारित नहीं करता, वो हमारी वर्तमान की आवश्यकताओं को संतुष्ट करता है। जो भविष्य के या विकास को जो निर्धारित करता है वो व्यक्ति की बचत होती है। बचत यहाँ पे हो नहीं रही है, यहाँ पे सेविंग नहीं हो रही है, डिससेविंग हो रही है, निर्बचत हो रही है। इसको उधार ले रहे हैं किसी से तो ऋण हमारे ऊपर बढ़ता जा रहा है, ऋण बढ़ता जा रहा है, और ऋण बढ़ता जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि ये बढ़ता हुआ ऋण हमारी स्थिति को वनरेबल कर रहा है। ठीक है, वो बेहतर नहीं कर रहा है, क्या कर रहा है, और बदतर कर रहा है। तो ये जो है, इसी संदर्भ में बजट को भी दो हिस्सों में बांटा गया है, राजस्व बजट और पूंजी बजट।
अब इस राजस्व बजट को भी दो हिस्सों में बांटा गया है। एक आय वाला हिस्सा, जिसको कहते हैं राजस्व आय, रेवेन्यू इनकम या रेवेन्यू रिसिप्ट्स, और दूसरे को कहते हैं राजस्व व्यय। इसी तरह से पूंजी बजट को भी दो हिस्सों में बांट दिया जाता है। जो ढांचा होता है ना, स्ट्रक्चर बजट का, वो यही है। पूंजी बजट को भी दो हिस्सों में बांट दिया जाता है, पूंजी प्राप्तियाँ और पूंजी व्यय, कैपिटल एक्सपेंडिचर या पूंजी व्यय, capital receipts and capital expenditure. ये दो भागों में पूंजी बजट बट गया और रेवेन्यू इनकम या रेवेन्यू रिसिप्ट्स और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में इन दो भागों में राजस्व बजट बट गया। ये जो राजस्व बजट है ये सरकार के वर्तमान से संबंधित है, ये भविष्य से संबंधित है। इसका असर या प्रभाव अल्पकालिक है। अल्पकालिक है क्यों? क्योंकि ये सरकार का उपभोग व्यय समझा जाता है अगर व्यक्ति के संदर्भ में उसकी तुलना करें सरकार की तो। अब अगर मान लीजिए कि हमको पैसा है और हम बचत करने के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हैं, जितना पैसा मिला, मान लीजिए कि हमको सैलरी मिली, पैसा जेब गर्म हो गया तो हम निकल गए सिविल लाइंस, और सिविल लाइंस जाके वहाँ पे क्या कर रहे हैं, कहीं बढ़िया होटल में गए, रेस्टोरेंट में गए और वहाँ पे जाके बढ़िया बढ़िया डिशेज ऑर्डर कर रहे हैं। ठीक है, तो ठीक है, आप जितना चाहे पैसा खर्च कर दीजिए। रेस्टोरेंट में गए, बढ़िया डिश ऑर्डर किया और सौ रुपए में आप खाना खाते थे, उस दिन आपने एक हज़ार रुपये खर्च कर दिया, खाया पिया पचाया, वो तत्काल आवश्यकता पूरी हुई। तो ऐसा नहीं है कि बढ़िया रेस्टोरेंट में खाए हैं और बढ़िया डिश खाए हैं तो चार दिन खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर से हमको भूख लगेगी। तो ये तत्कालिक आवश्यकता से संबंधित है, जिसको हम अल्पकालिक कहते हैं। और ये इसका प्रभाव क्या है, पूंजी बजट का वो दीर्घकालिक आर्थिक प्रभाव छोड़ता है किसके ऊपर, अर्थव्यवस्था के ऊपर। ठीक है, राजस्व आय को भी हम फिर दो भागों में बांट देते हैं। एक को कहते हैं कर राजस्व, टैक्स रेवेन्यू, और दूसरे को कहते हैं गैर कर राजस्व, नॉन टैक्स रेवेन्यू, गैर कर राजस्व।
या नॉन टैक्स रेवेन्यू कहते हैं इसको, ठीक है। अभी जो कर राजस्व है ना, ये कर राजस्व फिर दो भागों में बंटता है। कर कितने प्रकार का होता है आप जानते हैं, दो प्रकार का होता है, direct tax and indirect tax, या प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष को हम लोग परोक्ष भी कहते हैं। ये कर राजस्व क्या है? कर राजस्व जो है, अब देखिए राजस्व बजट में राजस्व आय की अभी हम बात कर रहे हैं। राजस्व आय ये दो हिस्सों में बट गया है, एक हो गया आपका कर राजस्व और दूसरा हो गया आपका गैर कर राजस्व, नॉन टैक्स रेवेन्यू। अर्थात राजस्व बजट में सरकार को जो आय या प्राप्ति होती है वो दो माध्यमों से प्राप्त हो रही है, एक कर के माध्यम से प्राप्त राजस्व और एक कर के अतिरिक्त अन्य स्रोतों से प्राप्त राजस्व, जिसको हम कह रहे हैं गैर कर राजस्व। ठीक है, कर राजस्व में फिर आप इसको दो भागों में बांट दे रहे हैं। एक हो गया, आप जानते हैं कर दो प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष कर डायरेक्ट टैक्स और अप्रत्यक्ष कर इनडायरेक्ट टैक्स। क्लियर है? ये जो प्रत्यक्ष कर है ये दो भागों में बांट दिया जाता है, एक आय पर आरोपित का प्रत्यक्ष कर, दूसरा क्या है, धन पर आरोपित प्रत्यक्ष कर। धन, एक प्रत्यक्ष कर आय पर लगाया जाता है और धन पर लगाया जाता है। आप ये समझ लीजिए कि आय पर लगाए जाने वाला कर और धन पर लगाए जाने वाले कर ये प्रत्यक्ष कर की श्रेणी में रखे जाते हैं। आपसे परीक्षा में कभी-कभी ये भी प्रश्न पूछ देता है कि निम्न में से कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर है या निम्न में से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर है। सही विकल्प का चयन करिए। तो जो प्रत्यक्ष कर है, डायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स किसको कहते हैं, क्यों इसको प्रत्यक्ष कर कहते हैं, अभी इसका हम एलोबरेशन नहीं कर रहे हैं। सामान्य रूप से ये समझ लीजिए कि कर जो है, कर से प्राप्त राजस्व वो पुनः दो भागों में बढ़ जाता है, एक होता है अप्रत्यक्ष कर से प्राप्त राजस्व और एक होता है प्रत्यक्ष कर से प्राप्त राजस्व। क्लियर है? अब ये जो आय पर कर है ना, आय पर कर ये फिर दो भागों में बढ़ जाता है, व्यक्ति पर जो आय कर है या आय के ऊपर जो कर लगता है जिसको हम प्रत्यक्ष कर कह रहे हैं, वो व्यक्ति के ऊपर या व्यक्तिगत तौर पर लगता है, और एक हो गया कंपनी के ऊपर लगने वाला प्रत्यक्ष कर, कंपनी पर। अब इस व्यक्ति पर जो कर है, आय पर जो प्रत्यक्ष कर है, जिसको हम दो भागों में बांट रहे हैं, व्यक्ति पर लगने वाला प्रत्यक्ष कर और कंपनी पर लगने वाला प्रत्यक्ष कर या उत्पादक इकाई पर लगने वाला प्रत्यक्ष कर। व्यक्ति पर लगने वाला जो आय के आधार पर व्यक्ति के ऊपर जो कर आरोपित होता है वो तीन प्रकार का हो जाता है। एक को कहते हैं व्यक्तिगत आय कर, जिसको सामान्य शब्दों में हम कहते हैं संक्षेप में आय कर, इनकम टैक्स। इनकम टैक्स पूरा नाम नहीं है, पर्सनल इनकम टैक्स, व्यक्तिगत आय कर। ठीक है, पहला प्रकार का कर ये हो गया। दूसरा हो गया पूंजी लाभ पर कर, ये भी प्रत्यक्ष कर है जो कि आय पर आरोपित हो रहा है, पूंजी लाभ पर कर। तीसरा हो गया उपहार कर। ठीक है, आपसे हमको पच्चीस हजार रुपये मिला, सरकार कहती है कि जितना उपहार मिलता है उसका दस परसेंट टैक्स के रूप में आपको you have to pay ten percent of your gift amount to the government. तो ऐसी स्थिति में जो कर लगेगा उसको उपहार कर कहते हैं। तो व्यक्ति के ऊपर जो आय कर लगता है ना, वो ये तीन श्रेणियों में यहाँ पे हम देख रहे हैं वर्गीकृत है। जो कंपनी के ऊपर आयकर लगता है, जो कंपनी पर आयकर लगता है, कंपनी पर आय के आधार पर जो कर लगाया जाता है वो देखिए कितने प्रकार का होता है। एक हो गया कंपनी की आय पर जो कर लगता है उसको कहते हैं कंपनी कर, या इसी को कहते हैं निगम कर, निगम कर, और इंग्लिश में इसको कहते हैं कॉरपोरेट टैक्स। ठीक है, दूसरा कर जो है जो कंपनी की आय पर लगता है उसको कहते हैं न्यूनतम वैकल्पिक कर, इसको कहते हैं मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स, या इसको कहते हैं मैट। 1996 में चिदम्बरम साहब ने इसको इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, अब तीसरा जो कर है वो हो गया बैंकिंग लेन देन पर कर, सॉरी बैंकिंग लेन देन पर कर, जिसको कहते हैं ट्रांजैक्शन, बैंकिंग लेन देन, ट्रांजैक्शन ऑन चलिए अभी हमारे ध्यान में नहीं आ रहा है, इसको बेसिकली क्या कहते हैं, बैंकिंग लेन देन पर कर, प्रतिभूति लेन देन पर कर, लाभांश वितरण पर कर, टैक्स ऑन डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन इसको कहते हैं, इसको कहेंगे टैक्स ऑन बैंकिंग ट्रांजैक्शन कहेंगे, बैंकिंग लेन देन पर कर, ठीक है। और आपका हो गया एक और fringe benefit tax, fringe benefit tax, ये सब प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आएँगे। और प्रत्यक्ष कर में भी आय के ऊपर जो कंपनी के ऊपर कर लगता है आय के आधार पर या आय को आधार बनाकर, बेनिफिट, फ्रिंज बेनिफिट टैक्स, ये सब कंपनी के ऊपर लग रहा है, ठीक है। तो जो अभी आपने ये देखा, व्यक्तिगत या व्यक्ति पर जो आय के आधार पर कर लगता है वो कितने प्रकार के वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। दूसरा जो है कंपनी के ऊपर जो आय, कंपनी पर जो आय के ऊपर या आय के आधार पर कर लगता है वो कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है बेसिकली। ये सब जो है आप यकीन जानिए, ये सारा जो आपको यहाँ बताया जा रहा है वो आप तीन किताब चार किताब पढ़ लेंगे आपको नहीं मिलेगा। ये पिछले इतने दिनों से पढ़ाते पढ़ाते आप लोगों की आवश्यकताओं पे नज़र रखते रखते ये हम लोगों ने अपने आप को रिच किया है समय के साथ, ठीक है। और फिर जैसा मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर आप मेरी अपेक्षाओं पे खरा उतरते हैं, जैसा मेरी अपेक्षा आपसे है कि इतना पढ़ाने पे कुछ वर्क आप घर, घर पे करेंगे, इसको रिवाइज करेंगे, इसके ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, इस पर कुछ समस्याएं होंगी फिर आप पुटअप करेंगे, यकीन जानिए ये चीज़ आपके लिए समस्या नहीं रहेगी। ये आपका एक सबल पक्ष बन के आ जाएगा कि आप कहेंगे कि चलो कम से कम 18 से 20 प्रश्न आएंगे तो 15-16 प्रश्न तो इसमें हमारा हल हो ही जाएगा, सॉल्व हो ही जाएगा प्रॉपरली, सही सही सही। और जैसा हमने आपसे कहा 200 नंबर में 46 नंबर 46 नंबर का मेंस में प्रश्न आया था इसके जस्ट पिछले वाले बीईओ एग्जाम में, मेंस में, मतलब 200 में 46, मतलब राउंड फिगर हम कहें 50 की बात करें तो यकीन जानिए कि ये जो है 25% वहां से प्रश्न आ जा रहा है। ये बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा ये पोर्शन आपके एग्जाम के लिए, एग्जाम में लक्ष्य तक पहुंचाने के लिए। अब ये हो गया अब प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर जो है वो बहुत ज्यादा नहीं है बेसिकली। देखिए जीएसटी है, अप्रत्यक्ष कर है, एक्साइज ड्यूटी है, वो अप्रत्यक्ष कर है, सेल्स टैक्स है, बिक्री कर जिसको कहते हैं, वो अप्रत्यक्ष कर है, कस्टम ड्यूटी, सीमा शुल्क जिसको कहते हैं, वो अप्रत्यक्ष कर है, और एक दो इस तरह से है, ठीक है। तो ये क्या है, ये अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत वर्गीकृत किए गए हैं। अब गैर कर राजस्व में जो कि कर से इतर अन्य स्रोतों से प्राप्त राजस्व होता है उसको हम गैर कर राजस्व कहेंगे। और गैर कर राजस्व में बेसिकली जो आता है वो है ड्यूटी, फ़ीस, दंड और जुर्माना, सरकारी उद्यमों या सेवाओं से प्राप्त लाभ, जैसे डाकघर संचालन से सरकार को आय प्राप्त हो रही है, दूरसंचार से बीएसएनएल से बीएसएनएल और वीएसएनएल से सरकार को आय प्राप्त हो रही है, तो सरकारी सेवाएँ के द्वारा प्राप्त आय, सरकारी सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों द्वारा प्राप्त आय या लाभ, सरकारी उपक्रमों द्वारा सरकार को दिया गया लाभांश, ठीक है, सरकार जो ऋण देती है सरकारों, राज्य सरकारों को या अन्य किसी को भी ऋण देती है, अगर सरकार, केंद्र सरकार उपलब्ध कराती है तो उस पर ब्याज जो प्राप्त होता है वो गैर कर राजस्व में आ गया। ये सब चीजें जो हैं ये गैर कर राजस्व के अंतर्गत आ जाती है। मुख्य यही पाँच छह बिंदु हैं जो कि गैर कर राजस्व के अंतर्गत आते हैं। अब ये जो है राजस्व आय था, राजस्व बजट में ये राजस्व आय अभी तक हम लोगों ने देखा कि बजट की संरचना कैसी होती है, ढांचा कैसा होता है, वो उसमें क्या-क्या बिंदु शामिल होते हैं। अब एक है राजस्व व्यय। राजस्व व्यय में मुख्य रूप से अगर हम आपसे कहें कि राजस्व व्यय, ये परीक्षा में आपके प्रश्न पूछता है कि राजस्व आय में क्या-क्या शामिल होता है, प्रत्यक्ष कर में क्या-क्या शामिल होता है, अप्रत्यक्ष कर में क्या-क्या शामिल होता है, राजस्व व्यय में गैर कर राजस्व में क्या-क्या मदें शामिल होती हैं, ये सारी आपकी परीक्षा का प्रश्न जब तक आप बेहतर तरीके से नहीं समझेंगे, और यकीन जानिए एक बार ये तो हम आपको सामान्य तौर के जब आपको नोट्स देंगे और प्रॉपर तरीके से उसको चार्ट बना के देंगे और यहाँ पे आपको हम बेहतर तरीके से समझाए रहेंगे, एक बार आप पढ़ेंगे आपके दिमाग में सारी चीजें बहुत व्यवस्थित तरीके से स्थापित हो जाएँगी लंबे समय के लिए। और जब समझ विकसित हो जाएगी तो उसको आपको बार बार याद नहीं करना। हाँ, समझ विकसित करने के लिए लेक्चर सुनने के बाद उस पर आपको वर्क करना पड़ेगा। जैसा हमने आपसे पहले ही कहा कि एक घंटे की क्लास के बाद दो घंटे तीन घंटे आपको वर्क करना ही करना है, तब आप उसमें उस लेवल पे पहुँचते हैं जो आवश्यकता अपेक्षित होती है आपके ज्ञान के स्तर की, ताकि आप परीक्षा में जो प्रश्न आए हैं उनको सही तरीके से हल कर सकें, सॉल्व कर सकें। ठीक है, राजस्व व्यय के अंतर्गत जो पहली मद, मद है वो है सार्वजनिक ऋण, या इसको आप लोक कहेंगे, लोक किससे संबंधित है? इसके पहले ही हमने आपसे कहा सरकार से संबंधित है। लोक शब्द का इस्तेमाल यहाँ पे सरकार को संदर्भित करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। सार्वजनिक या लोक ऋण पर देय या भुगतान किया गया ब्याज, ये जो चीज है ना, ये आपकी परीक्षा में खासकर कमीशन UPPSC के द्वारा जाने कितनी बार, बीसियों बार पूछ चुका होगा, यकीन जानिए कि सरकार के व्यय में सबसे बड़ा व्यय कौन सा है, या सरकार के राजस्व व्यय में सबसे बड़ा व्यय कौन सा है, सरकार जितना कर राजस्व प्राप्त करती है उसका कितना हिस्सा या कितना प्रतिशत राजस्व व्यय है, कई तरह से प्रश्न बनते हैं। तो सरकार के व्यय में सबसे बड़ा व्यय क्या है? ब्याज भुगतान है। ठीक है, सार्वजनिक व्यय के अंतर्गत आ गया पहला ब्याज, दूसरा हो गया सब्सिडी। सब्सिडी देती है ना सरकार, खाद्यान्नों पे सब्सिडी देती है। एक रुपए किलो गेहूं और दो रुपए किलो चावल कैसे मिलता है? सब्सिडाइज होने के कारण ही मिलता है। एलपीजी गैस का सिलेंडर जो बीपीएल रेखा के बीपीएल कार्ड होल्डर हैं वो पाँच सौ रुपये देते हैं, जबकि उसकी कीमत बाजार में एक हज़ार रुपये है। छः सौ रुपये देते हैं, बाजार में कीमत एक हज़ार रुपये है। वो कम क्यों, बाजार कीमत से कम वो उपभोक्ता को क्यों मिल रहा है? BPL card, BPL card holder को क्यों मिल रहा है? क्योंकि वो सब्सिडाइज्ड है। उर्वरक पे सरकार सब्सिडी देती है, सरकार जो है किसानों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली बिजली पे सब्सिडी देती है, और सरकार अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों के ऊपर जैसा उसकी नीति होती है, जो अर्थव्यवस्था की आवश्यकता होती है उसके अनुरूप उसको सब्सिडाइज करती है प्रोत्साहन देने के लिए। तो सब्सिडी जो है पेट्रोलियम पे सब्सिडी देती है, उर्वरक पे सब्सिडी देती है, खाद्यान्न पे सब्सिडी देती है, और मिसलिनियस सब्सिडी भी है। जैसे मान लीजिए कि बैंक जो है सामान्य ब्याज दर आठ प्रतिशत ले रहा है, अगर हम ऋण लेने जाते हैं दस प्रतिशत ले रहा है, और जो कमजोर वर्ग है, बीपीएल कार्ड होल्डर है, उससे वो चार प्रतिशत ले रहा है, तो वो ऐसा नहीं है, वो छह प्रतिशत जो बीच में गैप हो रहा है ना, वो सरकार देती है बैंक को अपने पास से कि साहब इनको चार प्रतिशत की दर पे आपको कर्ज देना है या लोन देना है या ऋण उपलब्ध कराना है। वो कहता है सीधे सीधे कि साहब ये तो हमारा जो है नहीं होता है कि हम जब जाते हैं बाजार में खरीदने तो कहते हैं इतने में दो, तो कहता है कि नहीं भैया इतने में नहीं हो पाएगा। उसी तरह से वो भी कहेगा कि इतने में हम नहीं ऋण दे पाएंगे या लोन उपलब्ध करा पाएंगे। तो सरकार कहती है कि ठीक है कोई बात नहीं, जो छः परसेंट आपका लॉस कह रहे हैं कि आपका हो रहा है चार परसेंट देने पे, वो छः परसेंट सरकार आपको उपलब्ध कराएगी। तो सब्सिडी जो है सरकार अर्थव्यवस्था में विविध रूपों में उपलब्ध कराती है, देती है। ये राजस्व व्यय के अंतर्गत आता है। ठीक है, वेतन एवं पेंशन है, प्रशासन का संचालन है, प्रशासन के संचालन के ऊपर जो व्यय आता है वो राजस्व व्यय है। अनुदान पे सरकार जो व्यय करती है वो राजस्व व्यय, अनुदान मतलब ग्रांट इन एड, राज्य सरकारों की आवश्यकता, जैसे जो भी काम हमारे यहाँ होता है, सरकार जो भी कदम उठाती है, जो भी गतिविधि संचालित करती है, अपने मन से नहीं करती है, यादृच्छिक रूप से जो मन में आया वो कर रही है, नहीं, संविधान उसको एक, उसकी एक सीमा, एक परिधि निर्धारित करता है, उसकी हद तय करता है। और सरकार जो भी कदम उठाती है, आर्थिक कहिए, सामाजिक कहिए, वैदेशिक कहिए, रणनीतिक कहिए, जो भी कहिए, वो संविधान के हिसाब से ही वो कदम उठाएगी। और संविधान हमारा संघीय प्रणाली का संविधान है और संघीय प्रणाली के संविधान होने के कारण द्विस्तरीय मुख्य रूप से हम कहें सरकार है, केंद्र में केंद्र स्तर, केंद्रीय सरकार और राज्यों के स्तर पे राज्य की सरकार, और उन दोनों विविध स्तरों की सरकारों की, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों की काम, ज़िम्मेदारी और धन प्राप्त करने की या आय प्राप्त करने के स्रोत का स्पष्ट आवंटन संविधान में किया गया। सातवीं अनुसूची में राज्य सूची, केंद्र सूची और एक समवर्ती सूची है। उसमें जिम्मेदारियाँ और कर के या आय प्राप्त करने के स्रोत का स्पष्ट बंटवारा किया गया है। तो ये जो बंटवारा किया गया है ना, वो इस बंटवारा इस प्रकार का है, किस प्रकार का है, जब हम लोग वित्त आयोग पढ़ेंगे तो उसमें हम लोग देखेंगे वो बंटवारा इस प्रकार का किया गया है कि समय के साथ राज्य की जो जिम्मेदारियाँ सौंपी गई हैं उस राज्य की जिम्मेदारियाँ समय के साथ बढ़ती जाएँगी और उन जिम्मेदारियों के निर्वहन के क्रम में राज्य का व्यय बढ़ता जाएगा और केंद्र सरकार को जो आय के स्रोत उपलब्ध कराए गए हैं वो अपेक्षाकृत कम उपलब्ध कराए गए हैं, उनमें वृद्धि नहीं संभावित है। जैसे भू राजस्व या कृषि आय पर कर लगाने का अधिकार जो है केंद्र सरकार, भूमि पर जो लगान या राजस्व प्राप्त करने का अधिकार है वो राज्य सरकार के पास है। भूमि बढ़नी नहीं है तो राजस्व बढ़ेगा नहीं, ज़ाहिर सी बात है। लेकिन एक्साइज ड्यूटी लगाने का या उत्पादन बिंदु पर औद्योगिक वस्तुओं के उत्पादन के या विनिर्माण वस्तुओं के उत्पादन के बिंदु पर सरकार जो कर लगाती है वो एक्साइज ड्यूटी हो गया। तो जैसे जैसे औद्योगिक विकास होगा वैसे वैसे औद्योगिक उत्पादन भी वृद्धि होगी, औद्योगिक औद्योगिक उत्पादन वृद्धि होगी तो एक्साइज ड्यूटी के रूप में प्राप्त कर की राजस्व, कर राजस्व या कर की मात्रा या राजस्व की जो मात्रा है उसमें भी वृद्धि होगी। तो कहने का मतलब यह है कि केंद्र सरकार के पास राजस्व के अपेक्षाकृत ज़्यादा स्रोत हैं, राज्य सरकार के पास राजस्व के अपेक्षाकृत कम स्रोत हैं, और राज्य सरकार की जो जिम्मेदारियाँ हैं और उन जिम्मेदारियों के निर्वहन के क्रम में व्यय करने की दृष्टि से जो राजस्व के या आय प्राप्त करने के स्रोत उपलब्ध कराए गए हैं वो कम है। दोनों में जो मिसमैच है, इस मिसमैच को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार अपने स्तर पर सरकार को अनुदान, राज्य सरकारों को अनुदान, ग्रांट इन एड, आर्टिकल 275 में इसका उल्लेख किया गया है संविधान में आपके, उपलब्ध कराती है। रक्षा व्यय है, ये सभी व्यय जो हैं, ये राजस्व व्यय के अंतर्गत आते हैं। और ये व्यय ऐसे होते हैं जिनके किए जाने से अर्थव्यवस्था का विकास नहीं होता, अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्षमताओं की वृद्धि नहीं होती है, आर्थिक संपत्तियों का निर्माण नहीं होता है। ये सरकार नामक संस्था को बनाए रखने के लिए और संचालित करने के लिए वेतन और पेंशन ना दे, सब्सिडी ना दे, सब्सिडी से कोई आर्थिक विकास नहीं हो रहा। ये जन कल्याण के दृष्टिगत ब्याज जो है, ब्याज जो सरकार लेती है, सरकार जो ऋण लेती है, जिसको हम सार्वजनिक ऋण या लोक ऋण कह रहे हैं, उसके ऊपर जो ब्याज देती है वो भी आर्थिक विकास के संदर्भ में उसकी कोई उपयोगिता नहीं है, क्योंकि सैद्धांतिक रूप से ये मान लिया जाता है कि सरकार आर्थिक कामकाज नहीं करती है। तो सरकार ज़ाहिर सी बात है कि जो ब्याज ऋण ली है वो अपने उपभोग के लिए लिए, जैसे हमने आपसे कहा था कि एक हज़ार रुपये हमारी आय है, बारह सौ रुपये अपने उपभोग पर, अपने जीवन निर्वाह के संचालन के दृष्टिगत जो आवश्यकता है उनको पूरा करने के ऊपर हम व्यय कर देते हैं, जिसको हम उपभोग व्यय कर रहे हैं। तो एक हज़ार रुपये हमारी आय है, बारह सौ रुपये उपभोग कर दे रहे हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि जो दो सौ रुपये हम उधार ले रहे हैं उससे हम किसी संपत्ति का सृजन तो कर नहीं रहे हैं, सोना नहीं खरीद रहे हैं, जमीन नहीं खरीद रहे हैं, कुछ ऐसी का, ऐसा काम नहीं कर रहे हैं, संपत्ति नहीं बना रहे हैं जिससे भविष्य में हमारी आय बढ़ती हुई होगी या बढ़ने की संभावना होगी। ठीक है, उसी तरह से ये जो राजस्व व्यय है ये सरकार के द्वारा किया गया वर्तमान समय में अपनी आवश्यकता को, अपने आप को संचालित करने के लिए, अपने आप को बनाए रखने के लिए जो व्यय होता है, दिन प्रतिदिन के जो व्यय होते हैं वो राजस्व व्यय के अंतर्गत आते हैं और इससे किसी भी प्रकार की संपत्ति का सृजन नहीं होता। संपत्ति का सृजन का मतलब संपत्ति का सृजन होता है तभी अर्थव्यवस्था में विकास भी संभव होता है। एक कमरा है, एक कमरे का एक ही कमरा रह गया तो कहाँ से विकास होगा? दो कमरा बना, तीन कमरा बना, तीन कमरा बना तो दो कमरे में रह रहे हैं, एक कमरा किराए पे दे दिया, एक कमरा और बना दिया, एक कमरा और किराए पे दे दिया, तो भविष्य में हमारी आय बढ़ रही है ना। ये हमारे विकास के क्रम को निर्धारित कर रहा है। तो ये जो राजस्व व्यय है, ये इसके माध्यम से इसका आउटकम क्या है, मुख्य मदें ये है राजस्व व्यय के अंतर्गत, सबसे बड़ी मद ये है ब्याज, और इससे किसी भी प्रकार की संपत्ति का सृजन नहीं हो रहा है, ये सरकार का उपभोग व्यय माना जाता है। इसलिए अपेक्षा ये की जाती है कि ये व्यय सरकार जितना से कम से कम करे उतना उसको कम करना चाहिए। लेकिन विडंबना क्या है, ये जो है बाध्यकारी व्यय है। जितने कर्मचारी हैं उनको वेतन देना ही है और जो रिटायर हो गए उनको पेंशन देना ही है, इसमें कटौती नहीं कर सकती है सरकार, क्योंकि जनतंत्रात्मक सरकार या लोकतंत्र लोकतंत्र लोकतंत्रात्मक सरकार है। फिर पांच साल बाद चुनाव में आना है, क्या जवाब देगी अपने नागरिकों के समक्ष? नहीं कर पाएगी। सब्सिडी अगर कृषि पे, कृषि के विभिन्न लागतों पे सब्सिडी ना दे तो उनकी कीमत इतनी बढ़ जाएगी वो पूरी अर्थव्यवस्था को दुष्प्रभावित करेगी। अर्थव्यवस्था के सभी घटक एक दूसरे से इतने नजदीक से जुड़े हुए हैं ना कि एक घटक में परिवर्तन होता है तो उस परिवर्तन का प्रभाव दूसरे घटक में होता है, दूसरे से तीसरे में होता है, और ये पूरी अर्थव्यवस्था में विस्तारित हो जाती है। और इसलिए सब्सिडी अगर कृषि पर ना दे, नहीं देगी तो कृषि हमारे अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कहा जाता है। जब हमारा अर्थव्यवस्था का मेरुदंड कमजोर हो जाएगा तो जाहिर सी बात है अर्थव्यवस्था झुक जाएगी, उसका एक निश्चित आकार नहीं रहेगा, उसमें दृढ़ता नहीं रहेगी, उसमें बल नहीं रहेगा।
तो अच्छा ब्याज जो ऋण लिए उस पर ब्याज देना ही देना है, बाध्यकारी है। तो ये व्यय ऐसा है कि अपेक्षा ये की जाती है कि सरकार जो है राजस्व व्यय में, राजस्व व्यय के अंतर्गत कम से कम व्यय करे, लेकिन ये जो मद जो राजस्व व्यय के अंतर्गत शामिल हैं, उनकी, उनका नेचर या प्रकृति ऐसी है, उसमें कमी करना सरकार के लिए संभव नहीं होता है। ये व्यवस्था है, ठीक है। तो ये जो है आपका बजट के अंदर आपने राजस्व व्यय को देखा और राजस्व आय को मोटे तौर पे देखा, ठीक है। पूंजी बजट और पूंजी प्राप्तियाँ, पूंजी बजट, पूंजी प्राप्तियाँ जो हैं, पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत सबसे बड़ा स्रोत क्या है? ऋण है। सरकार ऋण लेती है तो जो ऋण लेगी वो बजट के पूंजी बजट या पूंजी खाता भी इसको कहते हैं, पूंजी खाते के अंतर्गत पूंजी प्राप्तियों के वाले मद में ये शामिल हो जाएगा। सरकार अगर एक हजार रुपए ऋण ले रही है तो एक हजार रुपए पूंजी प्राप्तियों के इस मद के अंतर्गत, ऋण वाले मद के अंतर्गत शामिल हो जाएगा। इस लेखा जोखा में जो मेंटेन करेगी सरकार, नोट करेगी जहां पे, यहाँ पे एक हजार रुपए नोट कर लिया प्राप्तियों में। और ये ऋण दो स्रोतों से मिलता है, एक घरेलू स्रोत से फ्रॉम डोमेस्टिक सोर्सेज और दूसरा विदेशी स्रोतों से फॉर फॉरेन सोर्सेज, विदेशों से, वैश्विक संस्थाओं से। जैसे हमने आपसे कहा कि राजस्व आय के अंतर्गत गैर कर राजस्व जो है कंपनियों, सार्वजनिक उद्यमों द्वारा अर्जित लाभ को इसमें शामिल किया जाता है, ठीक है। इसमें जो विनिवेश करती है सरकार, वो विनिवेश कहां शामिल होता है? वो पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत, पूंजी बजट के पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत शामिल होता है, डिसइन्वेस्टमेंट। तीसरा है आपका लोक लेखा खाता में जो जमा होता है वो भी लोक लेखा खाता पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत शामिल होता है। ये मुख्य मदें यहाँ पे। अच्छा, जो सरकार ऋण दी हुई होती है, जैसे राज्य सरकार को सरकार ने, केंद्र सरकार ने ऋण दिया है, उस लोन की को रीपेमेंट कर दिया, वापस कर दिया केंद्र, राज्य सरकार ने केंद्र को, तो वो जो पुनर्प्राप्ति होती है ऋण की वो भी इसी में शामिल होगी, ठीक है। और पूंजी व्यय में क्या शामिल होगा? पूंजी व्यय में, पूंजी व्यय में सरकार जो ऋण दे रही है राज्यों को, वो पूंजी व्यय में शामिल होगा। अर्थव्यवस्था के विकास के संदर्भ में जो व्यय कर रही है वो पूंजी व्यय में शामिल होगा। आधारभूत संरचना, आधारभूत ढांचा के विकास के लिए जो व्यय कर रही है वो पूंजी व्यय में शामिल होगा। तो पूंजी व्यय में जो मदें शामिल होती हैं वो देश के अर्थव्यवस्था के विकास या क्षमता के स्तर को निर्धारित करती हैं और विकास या क्षमता को बढ़ाती हैं, ठीक है।
और इसकी प्रकृति क्या होती है? दीर्घकालिक होती है। अगर सरकार ने सड़क बनाया तो सड़क से प्राप्ति 15, 20, 25, 30 साल तक होगी। सरकार ने बिजली घर बनाया जिससे वो बिजली बना के बेच रही है तो सरकार ने बिजली बनाने में पाँच साल का समय लगा वो संयंत्र स्थापित करने में, प्लांट स्टेब्लिश करने में, और उससे जो रिटर्न मिल रहा है प्रोडक्शन के बाद बेचने के, बिजली को बेचने से जो रिटर्न मिल रहा है वो कई सालों तक अनवरत मिल रहा है। तो इसकी प्रकृति क्या है? इसकी प्रकृति दीर्घकालिक है, इसकी प्रकृति अल्पकालिक है, जैसा हमने आपको यहाँ पे बताया। ठीक है। अच्छा, पूंजी व्यय जब सरकार करती है, पूंजी प्राप्तियाँ जब सरकार को होती हैं तो इसका एक नेचर और है, इससे सरकार की देयता में वृद्धि होती है, लायबिलिटी में, या फिर सरकार की परिसंपत्तियाँ कम होती हैं, एसेट्स कम होते हैं। परिसंपत्तियाँ क्या होती हैं? कम होती हैं। जैसे हमने आपसे कहा कि ऋण जो है सरकार लेती है तो पूंजी बजट के पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत शामिल हो गया। अब सरकार की देयता बढ़ी ना, एक हजार रुपए ऋण लिया तो उसको वापस लौटाने का दायित्व अर्थात देयता सरकार के ऊपर है, वो उसको लौटाना ही लौटाना है। जो टर्म्स कंडीशन होगी, एक साल के लिए लिया होगा तो एक साल के अंदर लौटाना है, दो साल के लिए, मतलब जितनी अवधि के लिए लिया है और जिस टर्म पे लिया है या जिस कंडीशन पे लिया है उसी पे उसके आधार पर उसको वापस लौटाना है। तो देयता में एक हजार रुपये ऋण लिया तो एक हजार रुपये के बराबर सरकार की देयता में वृद्धि हो गई, देयता में वृद्धि होती है। पूंजी प्राप्तियों का नेचर ये होता है कि पूंजी प्राप्तियों के कारण सरकार की देयता में लायबिलिटी में वृद्धि होती है, इंक्रीज इन लायबिलिटी, और या फिर परिसंपत्तियों में कमी होती है, decrease in assets of government. विनिवेश को आपने कहां शामिल किया है? पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत यहां पे इस विनिवेश को वर्गीकृत किया गया है पूंजी प्राप्तियों वाले मद में। विनिवेश क्या है? सार्वजनिक उपक्रमों की संपत्तियाँ बेच करके उसमें जो पूंजी निवेश किया है सरकार ने उसको वापस प्राप्त करना, that is called disinvestment या विनिवेश। अब वो जो विनिवेश है, ज़ाहिर सी बात है परिसंपत्तियों को बेच रही है। हमने एक घर बनवाया, एक घर का आधा हिस्सा बेच दिया, उससे जो प्राप्ति हुई उसको पूंजी प्राप्ति के अंतर्गत हम शामिल कर रहे हैं, विनिवेश के अंतर्गत, विनिवेश वाली मद में, तो हमारी संपत्तियाँ घट रही है ना। तो सार्वजनिक संपत्तियों में या तो कमी होती है पूंजी प्राप्तियों के माध्यम से या द्वारा, या फिर सरकार की देयता में वृद्धि होती है। ये नेचर होता है कैपिटल रिसिप्ट्स का। जबकि रेवेन्यू रिसिप्ट्स की का ये नेचर नहीं होता है, ना तो देयता में वृद्धि होती है और ना ही एसेट में कमी होती है। अच्छा, दूसरी जो चीज है प्राप्तियाँ और ये व्यय, ये जो पूंजी बजट है ना, ये रेकरिंग नेचर का, ये जो है राजस्व बजट, ये रेकरिंग नेचर का होता है, आवर्ती प्रकार का होता है। आवर्ती मतलब एक निश्चित समय अंतराल बाद सरकार को उतना व्यय करना है, पेंशन देना है तो हर महीने देना है, वेतन देना है तो हर महीने देना है, रक्षा बजट निर्धारित करना है वो हर महीने देना है, अनुदान देना है हर साल देना है, अनुदान देना है हर साल देना है, प्रति वर्ष रेकरिंग हर साल उसको उसके ऊपर व्यय करना ही करना है। वो नेचर कैपिटल बजट का या पूंजी बजट का नहीं होता है। ऐसा नहीं कि सरकार ने एक बार सड़क बनाने में दस हजार करोड़ रुपए खर्चा कर दिया तो उसको हर साल दस हजार रुपए करोड़ खर्च, दस हजार करोड़ रुपए खर्च करना पड़ेगा। अच्छा, राजस्व व्यय के अंतर्गत जो संपत्तियाँ सरकार बना रही है उन संपत्तियों को बनाने के ऊपर जो व्यय कर रही है वो तो जिस वर्ष बन रहा है या जिस अवधि में बन रहा है उस अवधि में पूंजी व्यय के अंतर्गत शामिल होगा। लेकिन भविष्य में जब वो संपत्ति बन करके ऑपरेशनल हो जाती है, चालू हो जाती है, अपनी गतिविधि को शुरू कर देती है, उस स्थिति में उस संपत्ति में अपनी गतिविधि के क्रियान्वित करने के कारण टूट फूट या घिसावट होती है। जैसे ये घर है तो ज़ाहिर सी बात है एक साल बाद दो साल बाद इसमें रंग रोगन की जरूरत पड़ेगी, कुछ टूट फूट होगी। जैसे एक रेलवे है तो मान लीजिए कि एक ट्रेन का निर्माण करके उसका संचालन कर दिया गया, तो संचालन करने के बाद उसमें कुछ टूट फूट घिसावट होती है, मेंटेनेंस कास्ट उसकी कुछ लगती है। तो जब वो बनता है, पर संपत्ति बनाने के ऊपर जब खर्च होता है तो उस खर्च में उस खर्च को पूंजी व्यय के अंतर्गत शामिल किया जाता है। लेकिन जब परिसंपत्ति बन करके और वो ऑपरेशनल हो जाती है और ऑपरेशनल होने के कारण उसमें कुछ टूट फूट या घिसावट होती है, उसको मेंटेन करने के लिए जो मेंटेनेंस मेंटेनेंस कास्ट आता है, अनुरक्षण व्यय जिसको कहते हैं, वो जानते हैं कहाँ शामिल होगा? वो राजस्व व्यय की मद में शामिल होगा। तो क्या देख रहे हैं, राजस्व व्यय की मद ऐसी है, प्रकृति ऐसी है कि समय के साथ वो बढ़ता जाता है। तो ये कंडीशन होती है, ये सामान्य ढांचा है आपका बजट का। ये रेकरिंग नेचर का नहीं होता है, आवर्ती प्रकार का नहीं होता है, अर्थात हर निश्चित समय अंतराल बाद इस व्यय करना या आवश्यक नहीं होता है और आय प्राप्त नहीं होती है, पूंजी आय प्राप्तियाँ नहीं होती है, लेकिन ये रेकरिंग नेचर का होता है। रेकरिंग नेचर का आवर्ती स्वरूप का या प्रकृति का होता है राजस्व बजट, निश्चित समय अंतराल बाद उसमें वो गतिविधि होती ही होती है, इसका ये नेचर है। इसमें जो राजस्व आय प्राप्त होती है उसमें सरकार की न तो परिसंपत्तियों में कमी होती है और न देयता में वृद्धि होती है, और जब देयता में वृद्धि नहीं होती है तो नागरिकों के ऊपर भविष्य में भावी पीढ़ी के ऊपर कोई बोझ नहीं आता है। इसमें जब पूंजी प्राप्तियाँ होती हैं तो या तो देयता में वृद्धि होती है, लायबिलिटी में वृद्धि होती है, या फिर परिसंपत्तियों में कमी होती है। जब लायबिलिटी में वृद्धि होती है तो इस लायबिलिटी में वृद्धि के कारण भावी पीढ़ियों के ऊपर बोझ बनता है, बढ़ता है ऋण के रूप में। ये सारा नेचर आपका बजट का है, ठीक है। सामान्य शब्दों में जब हम लोग पढ़ेंगे इसको और प्रॉपर तरीके से पढ़ेंगे, और अपेक्षा मेरी यही है कि आप लोगों को ये क्लास बेहतर समझ आई होगी। दो चीजें होती हैं, हमने आपसे कहा ना कि हम दो पक्ष हैं, ठीक है, तो हमारी अपेक्षा है कि हम आपको जो बता रहे हैं वो खूब ध्यान से कंसंट्रेट होकर आप सुनेंगे, सुनने के बाद इस पे वर्क करेंगे। हो सकता है कि आपकी अपेक्षा हो कि सर इससे ये चीज़ थोड़ा सा हमको समझ में नहीं आई, कम समझ में आई, इसको आप एक बार और बताएंगे। ये अपेक्षा हम अपने स्तर पे, देखिए हम अपने स्तर पे जो हमारी अपेक्षा है आपके मन में, हमको लेकर के, संस्थान को लेकर के, संस्थान की फैकल्टी को लेकर के, उस आवश्यकता या उस अपेक्षा पर उतरने के लिए हम लोग पूरी तरह से संकल्पित रहते हैं। ये जरूर है कि आप उसके प्रति कितना वर्क करते हैं, वर्क करेंगे तभी कठिनाई समझ में आएगी। चादर तान के सो गया क्लास लेने के बाद तो नमस्कार, आया राम गया राम। चलिए बाकी की बातें अगले, अगली बार जब हम लोग मिलेंगे, अपेक्षा यही है, उम्मीद यही है कि आप लोग पूरी तरह से प्रयासरत होंगे और अपने आप को पूरी तरह से इस तैयारी में लगा दीजिए। कॉम्पिटिटिव एज में जितनी जल्दी आपको नौकरी मिल जाती है उतना ही आपका सौभाग्य है। हर आने वाले साल के बाद अगर हमारे मन में हमने अपना माइंड मेकअप ये कर लिया, चलो इस बार नहीं होता अगली बार देखेंगे, अरे यार अगली बार 10-20% लोग और बढ़ जाएंगे। जो लोग पहली बार परीक्षा दिए हैं उसमें से जो सफल नहीं हुए वो अपने आप को और बेहतर करेंगे, तो competition will be going, competition will be going tough and tougher. तो आप जो है जैसे जैसे समय बीतेगा, वर्ष दर वर्ष बीतेंगे, वैसे वैसे कंपटीशन आपके लिए कठिन होगा, दुरूह होगा। जितनी जल्दी आप इसमें निकाल लेते हैं, सफल हो जाते हैं, उतना ही समझिए कि आपको मोक्ष मिल गया उतनी जल्दी। चलिए बाकी की बातें नेक्स्ट क्लास में जब हम लोग मिलेंगे तो करते हैं, ठीक।